Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए कक्षा बारह के लिए राजनीति विज्ञान की पाठ्य पुस्तक समकालीन विश्व में राजनीति। देखिए, इसी क्रम में आज आपका यहाँ पर अध्याय तीसरा है। यहाँ पर हम समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व के बारे में जानेंगे कि किस तरह से सोवियत संघ के विघटन के बाद अमेरिका का वर्चस्व जो है फिर से कायम हुआ है और अमेरिका ने किस तरह से अपनी मनमानी की है और या फिर उसकी शक्तियाँ जो हैं किस तरह से नियंत्रित हुई हैं, तो वो सब चीज़ें हम यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर और क्या-क्या नोट डाउन करना है। परिचय की बात कर लें हम अमेरिका के बारे में तो आप सभी लोग जानते हैं। देखिए, आप जो पूर्व का घटनाक्रम है, अगर आप पूरा ऐतिहासिक घटनाक्रम उठा के देखेंगे तो देखेंगे शुरुआत में जो है अमेरिका पूरा एक निर्जन द्वीप होता है और वहाँ पर बड़ी तादाद में जो है बाद में यानी अमेरिका की खोज के बाद बाहर से लोग जा जाकर वहाँ पे बस जाते हैं और ऐसे करके अपना एक मिक्स कल्चर जो है यानी कि मिला जुला कल्चर बना लेते हैं। ये आपको पता है बात। आपको ये भी पता है कि भाई एक समय में क्या था, ब्रिटेन का वर्चस्व रहा है पूरी दुनिया में, लेकिन जैसे जैसे प्रथम विश्व युद्ध, उसके बाद दूसरा विश्व युद्ध, तो इन विश्व युद्धों के बाद जो है कहीं ना कहीं ब्रिटेन का जो वर्चस्व था पूरी दुनिया से वो खत्म हो गया। द्वितीय वर्चस्व जो है, द्वितीय विश्व युद्ध जो हुआ है, द्वितीय विश्व युद्ध में जो परमाणु हमले का जो कदम उठाया है अमेरिका ने, तो परमाणु हमले का कदम उठाने की वजह से अमेरिका जो है पूरी दुनिया में हाईलाइट हो गया है। पूरी दुनिया में एक बार उसका अमेरिका का फिर से जहाँ पर डंका बजने लगा है, लोग समझने लगे हैं कि अमेरिका एक महाशक्ति है। तो इसी समय में आपने ये भी देखा कि किस तरह से फिर सोवियत संघ वालों ने अपना दमखम दिखाया है कि हम कैसे भी करके अमेरिका से टक्कर ले लेंगे। और सोवियत खेमा एक अपना एक खेमा बना पाए हैं, लेकिन वो खेमा जो है ज़्यादा दिनों तक टिक नहीं पाया है। नाइनटीन नाइंटी वन में आकर उसका जो है विघटन हो गया है। इसके बाद से यानी कि आप फिर से समझ रहे होंगे कि भाई अब यहाँ पर अमेरिका ही शक्तिशाली बना रहा है। तो यहाँ पर वही सब बातें हैं कि भाई अमेरिका शक्तिशाली बना रहा है, तो अमेरिका ने मतलब क्या किया है क्या नहीं किया है वो सब बताया गया है। देखिए, यहाँ पर चैप्टर स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर एक कहानी दी हुई है, तीन बच्चों की कहानी है ये। एक तो है आयशा, जाबू और आंद्रेई। देखिए, आयशा ये एक लड़की जो है आपकी, ये मिडिल ईस्ट की एक लड़की है, यानी बगदाद के छोर पर एक इसका स्कूल है, यहाँ पर एक छात्रा होती है। इसका सपना ये है कि भाई जब बड़ी होगी तो वो डॉक्टरी की पढ़ाई करेगी, यानी किसी यूनिवर्सिटी से जाकर जो है डॉक्टरी की पढ़ाई करेगी। लेकिन होता क्या है, सन 2003 में इसकी एक टांग जो है काटनी पड़ती है। क्योंकि काटनी पड़ती है? क्योंकि यहाँ पर मिसाइल का अटैक हुआ है। यहाँ पर जिस जगह पर ये पढ़ रही थी, जिस जगह पर ये छिपी हुई थी, वहाँ पर मिसाइल का अटैक हो जाता है। तो इस वजह से इसकी जो है टांग जो चली जाती है। तो बहरहाल यहाँ पर ये जो इस चीज़ इसके साथ हुई है, इसके होने का मतलब रीजन क्या है, इसके पीछे होने का रीजन क्या है, जो गृह युद्ध चला रहा है यानी कि जो सिविल वार चला रहा है, उसकी वजह से इसको जो है अपनी टांग गंवानी पड़ी है। और उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि किसी विदेशी सेना का हस्तक्षेप करना, यानी कि यहाँ पर जो अटैक किया गया है वो अमेरिकी सेना के द्वारा किया गया है। तो वो आगे बात यहाँ पर जानेंगे। अब देखिए एक और है यहाँ पर कहानी, ये कहानी थोड़ी सी उलट है। यहाँ पर ये डरबन की कहानी है, यानी दक्षिण अफ्रीका में डरबन पड़ता है। यहाँ पर एक बच्चा है जिसका नाम है जाबू।
ये एक अच्छा खासा जो है कलाकार है। ये इसका जो है, इसकी जो चित्रकारी जो है, जो आर्ट बनाने का जो कौशल है, ये पारंपरिक जनजातीय कला का इस पर असर ज़्यादा है। यानी ये चाहता है कि भाई हम आगे बढ़कर आर्ट के क्षेत्र में अपना नाम कमाएं, एक स्टूडियो बनाए अपना, इस तरह के इसके सपने हैं। लेकिन इसके पिता जो चूँकि एक जो है व्यवसायिक फर्म चलाते हैं, तो उनका मानना ये है कि हमारा बेटा जो है एमबीए की पढ़ाई करे, यानी मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की पढ़ाई करे और पूरी तरह से यहाँ पर बिजनेस को फायदेमंद पहुंचाए। तो इस तरह का इनके पिता का विचार है। तो यहाँ पर हम देखेंगे जो एमबीए वाला कॉन्सेप्ट है, यानी मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन वाला कॉन्सेप्ट है, ये कहाँ से आया है वो भी हम यहाँ पर देखेंगे। तो दूसरी कहानी का आपको उत्तर आगे मिलेगा। यहाँ पर आगे अगली एक कहानी यहाँ पर दी गई है जो आपकी है आंद्रेई नाम की कहानी है। देखिए आंद्रेई जो है एक बच्चा है ये, तो आंद्रेई जो है ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में रहता है, यानी अप्रवासी के रूप में है, यानी रूस से आए हुए हैं ये लोग। तो यहाँ पर इनकी माँ जो है एक चर्च में जाती है और चर्च में, अब आप ऑब्वियसली बात समझ रहे होंगे, चर्च वगैरह में जाते होंगे या फिर हम कहीं भी किसी धार्मिक स्थल पर जाते हैं तो एक सभ्य या शालीन वेशभूषा में जाते हैं, नॉर्मल वेशभूषा में जाते हैं, तड़कते भड़कते कपड़े हम पहनकर नहीं जाते हैं। खास करके आपने ये भी देखा होगा मंदिरों वगैरह में हम कहीं जाते हैं, मतलब एक नॉर्मल होती है पोशाक। तो यहाँ पर क्या है कि भाई ये नीली जीन्स पहने हुए हैं, तो आंद्रेई की माँ इससे कहती है नहीं कि भाई ये चीज़ नहीं चलेगी, आप बिल्कुल सभ्यशालीन बनकर आइए, यानी कि बिल्कुल कोट पैंट पहनकर आइए, प्रॉपर वे में, फॉर्मल वे में आइए। तो आंद्रेई अपनी माँ को बताता है कि भाई जीन्स कूल है। कूल का मतलब इनकी भाषा में क्या है कि भाई अच्छी लग रही है और जीन्स एकदम मतलब अच्छा खासा मैं दिख रहा हूँ। तो आंद्रेई के पिता वहाँ पर कहते हैं कि भाई यहाँ पर इसकी जो हमें जीन्स है, यानी कि जो इसकी जो जीन्स हमें नीली जीन्स है, ये हमें अपनी आज़ादी के दिनों को याद दिला रही है। यानी कि इसकी जो लेनिनग्राद में जो क्रांति हो रही थी तो वहाँ पर जीन्स जो थी वहाँ पर एक आज़ादी का प्रतीक बन गई थी उस समय, तो उसकी बात ये बोल रहे हैं। तो ऐसे करके यहाँ पर बहस होती है आंद्रेई की अपनी माँ से, और ऐसे करके यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर आंद्रेई को जो है अपनी अपनी इच्छा के अनुसार कपड़े पहनने पर प्रतिबंधित किया जा रहा है। तो यहाँ पर एक सांस्कृतिक पहलू है। देखिए इस कहानी में जो एक पहलू जो आ रहा आ रहा है वो एक सांस्कृतिक पहलू है। सांस्कृतिक विचारधारा में मतभेद होने की वजह से यहाँ पर आंद्रेई को रोका जा रहा है, यानी ऐसे कपड़े पहनने से रोका जा रहा है। तो वो भी हम चर्चा करेंगे कि अमेरिका ने सांस्कृतिक पहलुओं पर किस तरह से विचार किया है, सांस्कृतिक पहलुओं पर लोगों को किस तरह से आघात पहुंचाया है, वो भी इस चैप्टर में हम देखेंगे। तो आपने यहाँ पे तीन कहानियां देख ली हैं। अब तीनों कहानियों के उत्तर आपको यहाँ पर बारी बारी से इस चैप्टर में मिल जाएंगे। तो बात करते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका आप जानते होंगे यूएसए, यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। आप जानते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका क्यों कहा जाता है, क्योंकि वहां पर 50 स्टेट्स को मिलाकर अमेरिका बना है। 50 स्टेट को मिलाकर क्या बना है, अमेरिका मिला है। अब देखिए अमेरिका शब्द अगर हमें कहीं सुनने को मिलता है तो अमेरिका शब्द में यहाँ पर दो चीजें आ जाती हैं, यानी एक तो नॉर्थ अमेरिका आ जाता है और दूसरा साउथ अमेरिका आ जाता है, यानी उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका में आपके तीन देश हैं, यानी ये ऊपर जो है कनाडा है, बीच में जो है आपका यूएसए है और नीचे जो है आपका जो है मैक्सिको है। तो यहाँ पर आपके तीन देश आ जाते हैं बीच में, ठीक है। और बीच वाला जो पोर्शन यहाँ पे पड़ता है इसके बीच में, ठीक है, तो आप जानते होंगे इसे मध्य अमेरिका कहते हैं।
तो पूरा जो आपका जो यहाँ पर महाद्वीप है, दोनों महाद्वीपों को मिलाकर हम क्या बोलते हैं इसे? इसे अमर, अमेरिका बोलते हैं। यानी अमेरिका अगर आपको शब्द सुनने को मिले तो उसमें नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका शामिल होता है, ठीक है। और यूएसए शब्द यानी संयुक्त राज्य अमेरिका शब्द, उसके बारे में मैंने बता दिया है, पचास स्टेट को मिलाकर बनाया गया है, इसलिए इसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका कहा जाता है, ठीक है। तो आपके माइंड में बात ये क्लियर हो गई होगी यूएसए के बारे में, लेकिन हम आमतौर पर अपनी आम भाषा में अमेरिका वर्ड या अमेरिका वर्ड ही इस्तेमाल करते हैं। तो अब यहाँ पर अमेरिका के बारे में थोड़ा सा इतिहास आपने जान लिया। अब नई विश्व व्यवस्था की शुरुआत कैसे हुई है, तो आप सभी को पता है कि भाई सोवियत खेमे के विघटन के बाद अमेरिका अमेरिका जो अमेरिका का वर्चस्व है फिर से एक बार यहाँ पर कायम हुआ है। यानी अमेरिका की जो प्रतिद्वंदता चली आ रही थी, अमेरिका की जो कंपटीशन चली आ रही थी संयुक्त सोवियत संघ के साथ, तो आते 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 उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सोवियत संघ का विघटन हो गया है तो अमेरिका का वर्चस्व फिर से यहाँ पर एक बार दुनिया में हावी होने लगा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इससे पहले भी अमेरिका का वर्चस्व केवल यहीं तक सीमित नहीं रहा है, इससे पहले भी हमें अमेरिका का वर्चस्व देखने को मिला है। पहली बार हमें देखने को मिला कहाँ, 1945 में, दूसरे विश्व युद्ध में देखने को मिला। आपने देखा दूसरे विश्व युद्ध में कि किस तरह से 6 और 9 अगस्त को जो है हिरोशिमा और नागासाकी पे परमाणु बम गिराए हैं और पूरी दुनिया को अपनी शक्ति का परिचय दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी पूरी दुनिया को इसने एक बार दहला दिया है कि भाई अमेरिका के पास महाशक्तिशाली बम रखे हुए हैं जो पूरी दुनिया को पल भर में मिटा सकते हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं शक्ति का परिचय दिया है। तो यहाँ से स्टार्टिंग हो गई अमेरिका के वर्चस्व को बढ़ावा देने की, अपने वर्चस्व को यहाँ पर जो है शो करने की या दिखाने की। आपने सबसे पहला नमूना यहाँ पर देख लिया 6 अगस्त और 9 अगस्त को। इसके बाद आप देखेंगे सोवियत संघ के विघटन से पहले एक घटना और घटित हुई है। यहाँ पर वियतनाम वार का जिक्र नहीं किया गया है। सबसे बड़ी बात यह है, मैं आपको फिर से बता दूं, वियतनाम वार का यहाँ पर जिक्र नहीं किया गया है। क्यों नहीं किया गया है उसका भी रीजन मैं बता दे रहा हूं। देखिए वियतनाम वार में जो है अमेरिका को मुंह की खानी पड़ी थी। ये बात आप पढ़ चुके हैं क्लास टेंथ के बारे में, जब क्लास टेंथ में मैं पढ़ा रहा था वियतनाम वार के बारे में तो आपने पढ़ा भी होगा, अमेरिका को वहां पर मुंह की खानी पड़ी है। ये दुनिया का शक्तिशाली जो देश था वो भी वहां पर उनके जो क्रांतिकारियों के आगे उसे भी झुकना पड़ा था। यानी अमेरिका अपनी यहाँ पर भूमिका जो थी बिग डैडी की भूमिका निभाना चाह रहा था। देखिए अमेरिका में एक शब्द बड़ा प्रचलन में यूज होता है जिसका नाम है बिग डैडी, यानी बड़े पिताजी या बड़े पापा के नाम से आप समझ सकते हैं बिग डैडी, ठीक है। तो अमेरिका में शब्द बड़ा कॉमन है बिग डैडी, ठीक है। यानी कि हमारे यहाँ जैसे दादाजी वगैरह होते हैं या फिर आपके और जो हैं होते हैं फैमिली में, तो यहाँ पर अमेरिका में एक शब्द यूज होता है बिग डैडी। तो अमेरिका यही चाह रहा था कि दुनिया भर में कि हम बिग डैडी बनकर रहें, यानी कि हम एक, यानी हम हर चीज़ में बड़प्पन में हमारा हमेशा आगे रहे, हम चाहें तो वही हो, हम किंग मेकर के रूप में रहें, जिसे चाहें उसे हटा दें, जिसे चाहें उसे बना दें, हम शांति भी कायम करने वाले हों, यानी हम पीस कीपर भी हों, शांति कायम करने वाले हों। तो आपको पता होगा ऐसे करके ये वियतनाम वार में एंटर मार गए हैं, लेकिन इनकी एंट्री वहाँ पर इनको फ़ायदेमंद नहीं रही है, बल्कि इनकी पूरी दुनिया में थू थू हुई है, पूरी दुनिया में इनका उपहास उड़ा है।
तो बहरहाल वियतनाम वार का ये जिक्र ज़्यादा करते नहीं है, यानी अमेरिका कभी भी अमेरिका के इतिहास का जिक्र किया जाता है तो ये लोग वियतनाम वार से बचना चाहते हैं। तो वही बात यहाँ पर आपको किताब में देखने को मिलेगी। यहाँ पर वियतनाम वार वाला पोर्शन इन्होंने स्किप कर दिया है, यानी चाहे जो भी रहा हो अमेरिका के प्रति झुकाव हो लेखक लेखक का या जो भी हो, मैं तो आलोचना करूंगा यहाँ पर, मेरा फर्ज है शिक्षक के नाते, क्योंकि मैंने टेंथ क्लास में आपको पढ़ाया है अमेरिका के बारे में और वियतनाम वार के बारे में, तो इसलिए मैंने आपको बताऊंगा यहाँ पर कि भाई वियतनाम वार जो है इनके ऊपर एक कलंक है, धब्बा है, बहरहाल इन्हें वहाँ पर मुंह की खानी पड़ी है और एंड में वहाँ से भागे भी हैं ये। अब देखिए यहाँ पर इनकी कहानी कहाँ से स्टार्ट होती है। नाइनटीन नाइंटी में यहाँ पर क्या होता है कि जब इराक है, इराक ने जो है कुवैत पर अपना हमला कर लिया है। अब इराक जो है किसी तरह से मान नहीं रहा है, कुवैत से अपना कब्जा हटाने के लिए राजी नहीं हो रहा है। देखिए एक बात मैं आपको बोल दूं, इस चैप्टर को आपको जो प्रॉपर वे नोट्स बना लेना तो बेटर रहेगा, आप समझ पाएंगे कि अमेरिका का वर्चस्व क्यों है, ठीक है। इसलिए मैं यहाँ पर पॉइंट टू द पॉइंट यहाँ पर नोट कर ले रहा हूँ, नोट बताते जा रहा हूँ। तो यहाँ पर नाइनटीन नाइंटी में हमला कर दिया है, यानी उस पर कब्जा जमा लिया है। तो यहाँ पर ऐसे आप देखेंगे तो यहाँ पर सभी प्रयास किए गए हैं, समझाने बुझाने के प्रयास किए गए हैं, तमाम देशों के राजनयिकों ने अब जो है उस समय की इराक सरकार को समझाने की कोशिश की है, लेकिन इराक मानने वाला नहीं था। ऐसे में क्या है कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ है इसने कुवैत को मुक्त कराने के लिए बल प्रयोग की अनुमति दे दी है। इसने कहा है कि भाई आप जाइए और कुवैत को इराक के कब्जे से मुक्त कराइए। कुल मिलाकर यहाँ पर शीत युद्ध के दौरान जो भी था अमेरिका ने, आप देखेंगे तो अमेरिका ने इस बात का फायदा उठाया। अमेरिका को एक मौका मिल गया है कि शीत युद्ध के दौरान जो अमेरिका को कहीं भी हस्तक्षेप करने का मौका नहीं मिला था, इस बहाने से उसे हस्तक्षेप करने का मौका मिल गया है। तो यहाँ पर उस समय जो राष्ट्रपति होते हैं उनका नाम है अमेरिकी राष्ट्रपति जो है जॉर्ज बुश हैं, इन्होंने इसे नई व्यवस्था की संज्ञा दी है। यहाँ पर चौंतीस देशों की मिलीजुली जो है फोर्स होती है और यहाँ पर लगभग छह लाख साठ हजार सैनिक हैं जिन्होंने यहाँ पर इराक के विरुद्ध मोर्चा खोल दिया है। मोर्चा खुलने से ये हुआ है कि अब आप समझ सकते हैं इतनी बड़ी संख्या में विशाल सेना जो हो, उसके पास अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी हो, अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी वाले बम वगैरह हो, तो ऐसे में एक छोटा सा देश कैसे टिक पाएगा। तो ऐसे करके इराक को परास्त होना पड़ा है। बहरहाल यहाँ पर यह प्रथम खाड़ी युद्ध के नाम से जाना जाता है, पहला खाड़ी युद्ध इसे ही बोला जाता है, इराक वाले युद्ध को। तो यहाँ पर आप देखिए कुछ चुनिंदा पॉइंट्स हैं, वो आप पहले नोट डाउन करते जाएंगे। पहला और पहले का सब पॉइंट आपने ये देख लिया, ठीक है, और यहाँ पर इसका सेकंड सब पॉइंट और लिख लेना यहाँ पर, ठीक है। इसी में ही यहाँ पर थर्ड सब पॉइंट और ऐड कर लेना कि चौंतीस देशों की मिलीजुली सेना ने यहाँ पर इसके विरुद्ध, ठीक है, मोर्चा खोल दिया है और इसे परास्त कर दिया है। इसे जो है हम प्रथम खाड़ी युद्ध इसे फिर कहा जाता है। देखिए यहाँ पर जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, यूएन ने इसे जो है इस मिशन को नाम जो दिया है ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म दिया है। देखिए पीएससी एग्जाम में एक जगह पूछा गया है ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म कहां पर चलाया गया था, तो इराक के खिलाफ चलाया गया था ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। देखिए मुझे यहाँ लगता है कि जहां पर प्रॉपर नोट्स होने चाहिए वहां पर मैं स्वतः ही बनवा देता हूं, आपको कहने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ पर अमेरिका ने जो है, सॉरी अमेरिका बोल रहा हूँ, संयुक्त राष्ट्र संघ ने सैन्य अभियान चलाया है, इसका नाम है ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर चौंतीस देशों की जंग थी, लेकिन इस जंग में पूरा नेतृत्व किसने किया था? अमेरिका ने किया था। यानी सेवेंटी फाइव फीसद जो सैनिक थे वो अमेरिका के थे। कहने को तो चौंतीस देशों की मिलीजुली जंग थी, नहीं, लेकिन यहाँ पर मोस्टली प्रतिनिधित्व किसने किया, वर्चस्व यानी अगुवाई किसने की? अमेरिका ने की। सेवेंटी फाइव फीसद इसकी सेना अमेरिका की थी। आप समझ सकते हैं, यानी यूएन की आड़ में अमेरिका कहीं ना कहीं अपना दबदबा जमा रहा था। तो उस समय जो सद्दाम हुसैन होते हैं, यहाँ पर इराक के राष्ट्रपति होते हैं, तो सद्दाम हुसैन ने कहा है कि भाई देखना ये सौ जंगों की एक जंग साबित होगी। यानी सद्दाम हुसैन अपनी गर्मी में थे, सद्दाम हुसैन अपने घमंड में थे। जो सद्दाम हुसैन का मानना था कि हमसे नहीं जीत पाएंगे लोग, बहरहाल हार होती है यहाँ पर इराक की और सद्दाम हुसैन को पीछे हटना पड़ता है, यानी कुवैत को छोड़ना पड़ता है। तो इस पहले खाड़ी युद्ध से ये बात तो साबित हो गई है कि बाकी के देश अभी भी अमेरिका से बहुत पीछे हैं, खास करके टेक्नोलॉजी के मामले में, प्रौद्योगिकी के मामले में और सैन्य खर्चे के मामले में। यानी कि अमेरिका की सेना जो है बहुत ज़्यादा एडवांस है, उसने जो है यहाँ पर एडवांस बमों का प्रयोग किया है, स्मार्ट बमों का प्रयोग किया है। खास करके यहाँ पर गाइडेड बम, गाइडेड का मतलब क्या होता है कि एक बार आप उसमें इन्फॉर्मेशन डाल दीजिए कि फलाना बम जो है इस टारगेट पर जाके टकराएगा, तो बम जो है वहीं उसी टारगेट पर जाकर गिरता है। तो गाइडेड बम बोला जाता है या कंप्यूटर युद्ध बोला जाता है। आपको पता होगा कि प्रथम टीवी युद्ध की संज्ञा, टेलीविजन पर देखे जाने वाला जो बार है वो आपका वियतनाम बार है। ठीक है, ध्यान रखना, प्रथम टीवी बार यानी टीवी युद्ध या प्रथम टेलीविजन युद्ध आपको किस नाम यानी कौन सा युद्ध है, वो वियतनाम बार बोला जाता है। ठीक है, पहली बार आप कैमरे के सामने पहली बार जो है टेलीविजन पर देखा गया है युद्ध वो लाइव। इसके अलावा अगर हम कंप्यूटर युद्ध की बात करें तो आपका ये वाला जो युद्ध हुआ है प्रथम खाड़ी युद्ध, ये इसे पर्यवेक्षकों ने जो कंप्यूटर युद्ध की संज्ञा दी है। ठीक है, तो आप ये पॉइंट लिख लेना यहाँ पर। तो यहाँ पर आप अगला सब पॉइंट आप नोट करेंगे इसी में, पांचवा सब पॉइंट। देखिए पहले पॉइंट में ही सारे पॉइंट आ गए यहाँ पर, तो आप इसमें पांचवा सब पॉइंट डाल देना कि अमेरिका ने इस बम में युद्ध में तथाकथित स्मार्ट बमों का प्रयोग किया और पर्यवेक्षकों ने इसे जो है कंप्यूटर युद्ध की संज्ञा दी है। यानी आप देख सकते हैं कि अमेरिका ने पूरी दुनिया को दिखा दिया कि हम बैठे बैठे ही बहुत कुछ कर सकते हैं। बहरहाल यहाँ पर हमें एक चीज़ और देखने को मिलेगी, इस युद्ध में अमेरिका ने जो अपनी सेवेंटी फाइव फीसद जो अपनी आर्मी लगाई थी, तो वो आर्मी फ्री में नहीं लगाई थी, उसके बदले में उसे मुनाफा मिला है, मुनाफा कमाया। मुनाफा कैसे कमाया है वो भी जान लीजिए। इसे इसके बदले में जो है जर्मनी से, जापान से और सऊदी अरब जैसे देशों से इसे रकम मिली है, क्योंकि ये देश प्रतिद्वंदी थे कहीं ना कहीं इराक के, तो इन्होंने इसे रकम दी है कि आप जाओ उस पर हमला करो। तो ऐसे करके यहाँ पर देखने को मिलेगा हमें। अब देखिए यहाँ पर आपने ये तो जॉर्ज बुश के समय में ये सब हुआ है घटनाक्रम, जॉर्ज बुश के समय में अमेरिका ने अगुवाई की है युद्ध की। अब क्लिंटन का दौर स्टार्ट हो जाता है। अब देखिए जॉर्ज बुश जो है नाइनटीन नाइंटी टू में ये डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार, इनका नाम है विलियम जेफरसन, यानी जिसे हम बिल क्लिंटन से नाम से जानते हैं, इनसे हार गए हैं।
तो बिल क्लिंटन जो थे एक शांतिवादी व्यक्तित्व वाले व्यक्ति थे। बिल क्लिंटन जो है बहुत ज़्यादा एग्रेसिव बिहेवियर वाले नहीं थे। इनका मानना ये था कि हमें अपने आंतरिक मुद्दों को, हमें अपने घरेलू मामलों को हमें निपटाना है, हमें अपने आप को घरेलू मामलों तक सीमित कर लेना है। यानी कि इनका कहने का मतलब ये था कि पहले अपना घर देखो फिर बाहर देखो, ठीक है, यानी बाहर मत देखते घूमो, अपने घर पर भी ध्यान रखो। तो इन्होंने जो है अपने घरेलू मामलों पर ज़्यादा फोकस किया है। बहरहाल ये पहले वाली जो और भी जो उनके राष्ट्रपति रहे हैं उन्होंने बाहर फोकस किया, लेकिन इन्होंने जो है अपने घरेलू मामलों पर फोकस करने की बात कही है। तो यहाँ पर आप सेकंड पॉइंट आप लिख लेना कि जॉर्ज बुश उन्नीस सौ बानवे में ये इनसे हार गए हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर बिल क्लिंटन जो है, यानी कि आपको ये तो पता ही होगा कि अमेरिकी राष्ट्रपति का चुनाव जो होता है चार साल के लिए होता है, यानी कि जो निर्वाचित राष्ट्रपति होता है चार साल तक के लिए रहता है, हमारे यहाँ पाँच साल के लिए रहता है। दूसरी खास बात यहाँ पर यह है कि कोई व्यक्ति दो बार से ज़्यादा राष्ट्रपति नहीं रह सकता है, यानी कोई व्यक्ति दो बार से ज़्यादा प्रेसिडेंट के पद पर नहीं रह सकता है। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है। तो यहाँ पर पहली बार में उन्नीस सौ बानवे में जीते हैं बिल क्लिंटन, इसके बाद फिर से जीते हैं बिल क्लिंटन, उन्नीस सौ छियानवे का चुनाव दोबारा जीते हैं, ठीक है। तो ये दो महत्वपूर्ण बातें हो गई बिल क्लिंटन के बारे में। तो इन्होंने जो है क्लिंटन ने, क्लिंटन के दौर में अमेरिका ने अपने को जो है घरेलू मामलों तक सीमित कर लिया है। यानी कि अब क्लिंटन की सरकार ने यहाँ पर खास करके देखिए सब पॉइंट अपने हिसाब से डालते जाना, मैं यहाँ पर सब पॉइंट वाला सिग्नल देते जा रहा हूँ आपको, ठीक है, अपने हिसाब से आप डालते जाना सब पॉइंट। तो क्लिंटन सरकार ने अब सैन्य शक्ति की जगह जो है कठोर राजनीति की जगह इन्होंने जो है लोकतंत्र को बढ़ावा दिया है, जलवायु परिवर्तन और विश्व व्यापार जैसे मुद्दों पर इन्होंने ध्यान केंद्रित किया है। तो ये क्लिंटन का रोल रहा है, ठीक है। यानी बिल क्लिंटन ने किस तरह से अपने देश की जो है भूमिका को निभाया है वो आप देख सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि अमेरिका ने इस दौर में युद्ध नहीं लड़े। अमेरिका ने ये जरूर है कि अमेरिका ने जो पहले पहले की जो नीति रहती थी अमेरिका की, केवल बम बारूद और गोले वाली रहती थी, ठीक है, यहाँ पर कोई पर्यावरण के बारे में काम वगैरह वाली नीति नहीं रहती थी। लेकिन यहाँ पर क्या है, युद्ध भी लड़ना पड़ा है तो युद्ध लड़े हैं, लेकिन युद्ध इतनी हद से ज़्यादा मात्रा में नहीं लड़े गए हैं। अब जैसे यहाँ पर 1999 में घटना हुई है, जो कोसोवो प्रांत है, यानी कोसोवो यानी युगोस्लाविया में प्रांत जो है जगह है, तो यहाँ पर अल्बानियाई लोगों का आंदोलन चल रहा था। तो अल्बानियाई लोगों का आंदोलन को चलने के लिए यहाँ पर सैन्य कार्रवाई करनी पड़ी है। आप सभी को ये बात तो मालूम है, यूएसएसआर के विघटन के बाद ज़्यादातर जो पंद्रह इसके जो गणराज्य थे, पंद्रह के पंद्रह गणराज्यों में शांतिपूर्वक सरकारें स्थापित नहीं हो पाई हैं, ठीक है। केवल चेक स्लोवाकिया में ही एक सरकार जो शांतिपूर्वक तरीके से स्थापित हो पाई है। बाद बाकी जो चौदह के चौदह गणराज्य थे वहां का संविधान जल्दबाजी में लिखा गया। जल्दबाजी में लिखने की वजह से मोस्टली जो शक्तियां थीं, यानी ज़्यादातर पावर्स जो थी, किसी एक व्यक्ति के हाथ में पहुंच गई। तो यही बात थी कि इन देशों में जो है कहीं ना कहीं अस्थिरता बनी रही है, गृह युद्ध के शिकार हो गए हैं। यानी कि यहाँ पर मारकाट अच्छा खासा हुआ है और एक लंबा समय लगा, दस से बारह साल का समय लग गया है जो इन, जब इनके गृह युद्ध जाके समाप्त हो पाए हैं और प्रॉपर वे में सरकारें बन पाई हैं। ये हमने कल पिछले अध्याय में ही ये बात देखी है।
तो यहाँ पर क्लिंटन के दौर की एक घटना यहाँ पर बताई गई है। तो यहाँ पर ऐसे में अमेरिका ने जवाबी कार्रवाई की है, यानी नाटो के, यानी जवाब में अमेरिका के नेतृत्व में नाटो के देशों ने यहाँ पर भीषण बमबारी की है, दो महीने तक बमबारी की है। तो ऐसे करके कोसोवो पर नाटो सेना का कब्जा हो जाता है। तो ये सबसे बड़ी सैन्य कार्रवाई मानी जाती है इस समय की। एक कार्रवाई और हुई है इसी समय में, यहाँ पर एक कार्रवाई जो हुई है, दूसरी कार्रवाई हुई है नैरोबी यानी केन्या में और दार एस सलाम में। यहाँ पर अमेरिकी दूतावासों पर क्या था, जो अलकायदा है इस्लामी संगठन, उसने हमला कर दिया था, तो उसके काउंटर टेररिज्म की जो कार्रवाई में यहाँ पर फिर हमला किया गया है। तो दो कार्रवाइयाँ इनके नेतृत्व में हुई हैं, किनके नेतृत्व में, क्लिंटन के दौर में, ठीक है। तो यहाँ पर थर्ड पॉइंट के रूप में लिख लेना कि क्लिंटन के दौर में सैन्य कार्रवाई 1999 में हुई, ठीक है, यानी 1999 में कोसो में, 1999 में कोसोवो में ये लिख लेना, ठीक है, ये पूरा ये लिख लेना, ठीक है, थर्ड पॉइंट। और जवाब में अमेरिकी नेतृत्व के इन्होंने जो है दो महीने तक बमबारी की है। यहाँ पर थर्ड का सब पॉइंट ये नोट कर लेना, ठीक है। और इसी में ही यहाँ पर अगला सब पॉइंट, सेकंड सब पॉइंट यहाँ नोट कर लेना, दूसरी बड़ी सैन्य कार्रवाई नैरोबी केन्या में, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक आप नोट कर लेना। तो आप समझ सकते हैं कि अमेरिका का थोड़ा सा संक्षिप्त इतिहास हमें लिखना जरूरी है। लिखना जरूरी क्यों है उसका भी रीजन रीजन मैं बता दे रहा हूँ। देखिए, वर्तमान में लगातार अमेरिका जो अपनी ताकत बढ़ाता जा रहा है, लगातार अमेरिका जो है कहीं ना कहीं जो वैश्विक मामले होते हैं वहाँ पे हस्तक्षेप करता है। तो ऐसे में यहाँ पर अमेरिका का जो वर्चस्व है उसको देखना भी जरूरी है कि भाई अमेरिका जो अभी वर्तमान में हस्तक्षेप कर रहा है उसके पीछे भी कुछ इतिहास रहा होगा, तो उस इतिहास को देखना जरूरी है, उस इतिहास को जानना जरूरी है, तभी आप कहीं अपना विचार व्यक्त कर पाएंगे। तो इसलिए मैं यहाँ पर इसमें सब पॉइंट के रूप में आपको लिखवा रहा हूँ। तो आपने लिख लिया यहाँ पर। बहरहाल यहाँ पर ये वाला जो इनका ऑपरेशन था, ये यहाँ पर इसके संदर्भ में जो ऑपरेशन चलाया गया था इसका नाम था देखिए ये इसमें सेकंड सब पॉइंट करके मैंने लिखवाया है, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। आ, हाँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो राष्ट्रपति क्लिंटन ने यहाँ पर ऑपरेशन चलाया था, इसी में ए सब पॉइंट कर देना, सेकंड सब पॉइंट का ए सब पॉइंट कर देना। तो राष्ट्रपति क्लिंटन ने यहाँ पर ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच चलाया था, यानी इसके जो अलकायदा की बमबारी जो हुई थी इनके ठिकानों पर, अलकायदा ने इनके जो है आ, कहा जाए तो इनके जो दूतावासों पर बमबारी की थी, तो इसके विरोध में यहाँ पर राष्ट्रपति क्लिंटन ने आदेश दिया है और आदेश के फलस्वरूप यहाँ पर ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच चलाया गया है। तो ऐसे में यहाँ पर इसके जरिए जो है इसके अंतर्गत अमेरिका सूडान, यानी अमेरिका ने सूडान और अफगानिस्तान के अलकायदा के ठिकानों पर कई बार क्रूज हमलों से, क्रूज मिसाइल से हमले किए हैं। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर, तो ये ए का सब यानी ए सब पॉइंट पर आप ये लिख लेना बात, ठीक है, यानी कौन सा ऑपरेशन चला है, ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच चलाया है इसके जवाब में, यानी कि जो आपने ऊपर घटना जो पढ़ी है अमेरिकी दूतावासों पे हमले हुए हैं, उसके जवाब में अमेरिका ने ये यहाँ पर चलाया है। और मकसद एक ही था, जो अलकायदा संगठन है, अलकायदा संगठन ने जो इनके दूतावासों पे हमले हमले किए थे, तो इसके जवाब में यहाँ पर अमेरिका ने भी काउंटर अटैक किया है।
बहरहाल यहाँ पर एक बात सामने निकल कर आती है, अमेरिका ने इस तरह के जो हमले हुए हैं, इन हमलों के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ से अनुमति लेना उचित नहीं समझा है। आप समझ सकते हैं, यानी कहीं ना कहीं अमेरिका बिग डैडी वाली भूमिका में आ गया है। अमेरिका ने कहा नहीं, अब अब साइड में हट जाओ, अब मैं ही संभालूंगा। अगली स्थिति और कब बनी है? अब बनी है अगली स्थिति 9/11 के बाद, यानी उन 9/11 की जो घटना है ये अमेरिकी इतिहास की सबसे महत्वपूर्ण घटना है और अमेरिकी इतिहास की ही नहीं है बल्कि विश्व इतिहास की भी सबसे महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। आपको पता होगा कि क्या हुआ था 11 सितंबर सन 2001। देखिए आपको एक बात और मैं बता दूं, सितंबर का महीना नौवां महीना होता है। हमारे यहाँ यानी हम लोगों के यहाँ जो मोस्टली डेट लिखी जाती है तो 11 9 और ऐसे करके लिखने का प्रचलन है, ठीक है, 2011 या 2001 जो भी हो। अमेरिका में इसे आगे महीना लिखा जाता है, पीछे जो है तारीख लिखी जाती है, तो इसलिए इसे 9/11 के नाम से फेमस है ये, ठीक है। यहाँ पर बताया भी गया है, ये बताया भी गया है इस आर्टिकल में, यहाँ पर जिक्र भी किया गया है। तो यहाँ पर स्टार्टिंग करते हैं चौथे पॉइंट की। देखिए यहाँ पर हुआ क्या था कि 11 सितंबर 2001 का दिन था। अब चूंकि अमेरिका अपनी कार्रवाई आप कर चुका है, अमेरिका ने अपनी कार्रवाई अलकायदा के संगठनों के विरुद्ध कर चुका था, इस्लामिक संगठनों के विरुद्ध कर चुका था, तो इसके जवाब में क्या है, अरब देशों के 19 अपहरणकर्ता जो है, 19 लोग जो है, जो यहाँ पर अपहरणकर्ता जो थे वो यात्री बनकर अमेरिका के 4 विमानों में सवार हो जाते हैं। ऐसे करके ये क्या करते हैं कि 4 विमानों को हाईजैक कर लेते हैं, यानी कैप्चर कर लेते हैं, और 4 विमानों को हाईजैक करके क्या करते हैं, 2 विमानों को तो ये वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर टकरा देते हैं, यानी वर्ल्ड ट्रेड सेंटर जहां पर पूरा व्यापार नियंत्रित होता है, यहां से इस पर टकरा देते हैं। तीसरा विमान जो होता है जो पेंटागन, यानी यहाँ पर अमेरिकी रक्षा विभाग का कार्यालय है, मुख्यालय, यहाँ पर टकराते हैं। चौथा विमान जो थे ये लोग अमेरिका की कांग्रेस की इमारत से टकराना टकराने का प्लान था, लेकिन वहां तक नहीं पहुंच पाए हैं ये, तो ये बीच में ये खेत में गिर गया है विमान। तो ऐसे करके ये 4 विमान उड़ाए गए हैं, 4 विमानों को टकराया गया है और 4 विमानों के टकराने के उपरांत यहाँ पर लगभग 3000 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं। यानी अमेरिकी इतिहास में सबसे बड़ी घटना यही है 9/11 की बात। लेकिन 9/11 के बाद अमेरिका ने जो कदम उठाए हैं वो दुनिया में सोचे भी नहीं होंगे, यानी अमेरिका ने घर में घुसकर मारा है, समझ रहे होंगे आप, अमेरिका ने फिर घर में घुसकर मारा है। इसका सबसे यूनिक एग्जाम्पल आपका ओसामा बिन लादेन वाला है। अमेरिका ने किसी से परमिशन नहीं ली है, यानी आपने हमारे यहाँ एंटर मारा है तो आपको भुगतना पड़ेगा, उसने घर में घुसकर मारा है और ये आपके सामने भी है। तो यहाँ पर आप चौथा पॉइंट अगर आप लिख लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख लेना कि 11 सितंबर सन 2001 के दिन विभिन्न अरब देशों के 19 अपहरणकर्ताओं ने 4 अमेरिकी व्यावसायिक विमानों पर कब्जा कर लिया। इसी में पहला सब पॉइंट, जो 2 विमान थे आपके इनसे टकराए गए हैं, ठीक है, यानी चौथे का पहला सब पॉइंट जो है, चौथे का सेकंड सब पॉइंट ये वाला, ठीक है, यानी कि पेंटागन यानी कि अमेरिकी रक्षा विभाग इससे टकराया है, ठीक है। और थर्ड पॉइंट थर्ड पॉइंट चौथा विमान जो है कांग्रेस की मुख्य मार्ग से टकराना था, लेकिन ये खेत में गिर गया एक, ठीक है। तो आपने चार के तीन सब पॉइंट यहाँ पे पढ़ लिए हैं, लिख लिए हैं यहाँ पर। I hope आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर वही सब बताया गया है कि ये घटना जो घटित हुई है, यहाँ पर तीन हज़ार से ज़्यादा व्यक्ति मारे गए हैं और ये अमेरिकी इतिहास की सबसे जघन्य घटना है, अमेरिकी अमेरिकियों के लिए सबसे दुखद घटना रही है और अमेरिकी इतिहास में सबसे बड़ा नरसंहार भी यही है। यानी कि अमेरिकी इतिहास में इससे पहले दो बार ऐसी घटनाएं घटित हो चुकी हैं, एक 1814 में और दूसरी 1941 में। देखिए 1941 वाली जो घटना थी वो द्वितीय विश्व युद्ध का परिणाम थी, जब यहाँ पर जापान ने पर्ल हार्बर पर हमला किया था। पर्ल हार्बर के बारे में आप जानते हैं, प्रशांत महासागर में अमेरिका का एक बेस था, सैन्य बेस था, और इस सैन्य बेस पर इनके जो है लड़ाकू जहाज वगैरह वाले जो युद्धपोत होते हैं, यानी जिनके जरिए लड़ाकू जहाज़ों को रखा जाता है, जिनके जरिए लड़ाकू जहाज़ों की लैंडिंग वगैरह उन पर होती है, उन्हें युद्धपोतों को यहाँ पर डुबो दिया था जो है जापान ने अचानक से हमला हमला करके। ये आपने पढ़ा भी होगा इसके बारे में, इतिहास के बारे में। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये घटना इनके लिए दो पुरानी घटनाओं की तरह ही थी, जो कि सबसे भयानक रही है। 1814 वाली जो घटना यहाँ पर ये है, 1814 में यहाँ पर जो वाशिंगटन डीसी है, यानी कि जो आपका खास करके आपका कहा जाता है व्हाइट हाउस कहा जाता है, तो व्हाइट हाउस को ब्रिटेन ने आग लगाई थी। तो ऐसे करके ये जो घटना है कहीं ना कहीं काफ़ी जघन्य रही है। तो अब आप यहाँ पर एक नोट लगा देना, तो नोट लगा के आपको थोड़ा सा इतिहास और मालूम पड़ जाएगा। तो यहाँ पर 1814 में ब्रिटेन ने वाशिंगटन डीसी में आगजनी की थी और 1941 में जापानियों ने पर्ल हार्बर पर हमला किया था, ठीक है। तो अगर आप अमेरिका का इतिहास देखें सत्रह सौ छिहत्तर के बाद, तो इतने बड़े हमले कभी नहीं हुए हैं। ये तीसरा यहाँ पर मौका है जब इतना बड़ा हमला हुआ है। तो आपने थोड़ा नोट करके लिख लिया, ठीक है। देखिए अक्सर ये पूछा जाता है ब्रिटेन ने व्हाइट हाउस में आग कब लगाई थी, 1814 में लगाई थी, और पर्ल हार्बर पर जो आक्रमण किया है जापान ने वो 1941 में किया, 1941 में किया है। समय बदला यहाँ पर, अब वही सब चीज़ें देखने को मिलेंगी। देखिए समय परिवर्तित हुआ है, राष्ट्रपति परिवर्तित हुए हैं, क्योंकि चार सालों के लिए राष्ट्रपति रहता है। अब यहाँ पर क्लिंटन की जगह रिपब्लिक पार्टी के जॉर्ज डब्ल्यू बुश राष्ट्रपति हैं, यानी कि ये पहले वाले जो बुश हैं, जो आपके पहले वाले जो बुश रहे हैं उन्नीस सौ इक्यानवे वाले जो बुश रहे हैं उनके बेटे हैं, यानी इक्यानवे वाले जो बुश रहे हैं, यानी कि जिन्होंने यहाँ पर प्रथम जो खाड़ी युद्ध यानी ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म के दौरान नेतृत्व इन्होंने किया था जॉर्ज बुश, इनके बेटे अब यहाँ पर आ गए हैं, ठीक है। अब ये राष्ट्रपति बन गए हैं। तो इन्होंने यहाँ पर जो है राष्ट्रपति डब्ल्यू एच डब्ल्यू बुश के पुत्र हैं ये, तो इन्होंने यहाँ पर कठोर डिसीजन लिए हैं, यानी अब आपको देखने को मिलेगा इन्होंने आतंकवाद के विरुद्ध जो है एक व्यापक अभियान चलाया है इस हमले के बाद, और इसे ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपके अफगानिस्तान रीजन में यहाँ पर तालिबान वगैरह का शासन था, पाकिस्तान के कुछ सटे हुए इलाकों में वहाँ पर ज़बरदस्त सैन्य सैन्य कार्रवाइयाँ की गई हैं, कई जगहों से अरेस्टिंग वगैरह हुई है, गिरफ्तारियाँ वगैरह हुई हैं, वो सब हम देखेंगे। तो आप यहाँ पर पांचवा पॉइंट आप लिख लेना, ठीक है, यहाँ पर आप लिख लेना कि अब क्लिंटन की जगह राष्ट्रपति यहाँ पर जो है ये जॉर्ज डब्ल्यू बुश राष्ट्रपति हैं, ठीक है। तो इसी में सब पॉइंट, यानी कि इन्होंने जो कदम कड़े कदम उठाते हुए, यानी इन्होंने कदम कड़े कदम उठाए हैं और आतंकवाद के विरुद्ध इन्होंने जो है कौन सा अभियान चलाया है ये भी लिख लेना, ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम चलाया है। ये पांचवें का आप सब पॉइंट के रूप में लिख लेना। इसी में ही सेकंड सब पॉइंट, यानी इस अभियान में मुख्य निशाना क्या था, अलकायदा था और अफगानिस्तान के तालिबान शासन को बनाया गया है, ये आप यहां पर लिख लेना। तो आप देखेंगे यहां पर नाइन इलेवन की घटना के बाद से पश्चिमी मुल्कों में कई जंगों पर हमले हुए, लेकिन बहरहाल यहाँ पर अमेरिका ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है इस हमले का बदला लेने के लिए। यहाँ पर बहुत सारी गिरफ्तारियाँ हुई हैं जगह जगह से। यहाँ पर इनकी एक अमेरिका की एक जेल है, यानी कि जो जेल एक काले पानी वाली जेल बोली जाती है, इसके बारे में मैं नाइन्थ में जिक्र कर चुका हूँ आपको। यहाँ पर अमेरिका की खुफिया जेल है क्यूबा के निकट, जिसका नाम है ग्वांतानामो बे के नाम में है ये, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे लोगों को केवल संदेह के आधार पर गिरफ्तार करके डाल दिया गया। यहाँ पर इन लोगों को ना तो कोई कोई कानूनी सलाहकार दिया गया, ना ही इन्हें इनके देश वालों को सूचना दी गई कि हमने आपके देश के नागरिक को उठाया है। तमाम लोग पाकिस्तान से थे, तमाम लोग और भी मुस्लिम कंट्रियों से थे, तो उनकी सरकारों तक को नहीं पता है कि हमारा व्यक्ति कहाँ गया, और अमेरिका उठा के चला भी गया, समझ रहे होंगे आप। और अमेरिका ने ना ही किसी अंतर्राष्ट्रीय कानून की परवाह की, ना ही किसी यहाँ पर संधि संगठन किसी की परवाह नहीं की, यानी अमेरिका ने यहाँ पर अपनी मनमानी भूमिका यहाँ पर निभाई। तो यहाँ पर नोट करके यहाँ पर एक डाल लेना यहाँ पर, ठीक है, ये वाला ठिकाना, वैसे आप इसके बारे में नाइन्थ में लिख चुके हैं, ये इनका एक ठिकाना है, सैन्य बेस है। और सैन्य बेस में इन्होंने इसी तरह की यहाँ पर खुफिया जेल खाना है, यहाँ पर तमाम लोगों को बंदी बना बनाकर इसके बाद डाल दिया है। अब देखिए, आप देख पा रहे हैं अमेरिका की भूमिका किस तरह से अमेरिका ने अपने आप को भारी भरकम बनाया हुआ है हथियारों के दम पर, ये आप देख पा रहे हैं। तो ये तो आपकी नाइन इलेवन की प्रतिक्रिया के फलस्वरूप क्या क्या हुआ है वो आपने यहाँ पर देख लिया है। पांच पॉइंट और पांच का सब पॉइंट भी आपने नोट कर लिया है। आगे बढ़ते हैं, अब इराक वाला संकट। अब देखिए इराक वाला संकट फिर से यहाँ पे कायम हो गया है। अब इराक वाला संकट फिर से कायम होने का क्या रीजन था? अब अमेरिका का जो चरित्र है थोड़ा सा परिवर्तित हुआ है। अमेरिका ये जानता है कि पूरी दुनिया जो है, अभी जो वर्तमान समाज है, वर्तमान सभ्यताएं जो हैं वो एनर्जी के दम पे आगे बढ़ रही हैं। यानी आप वर्तमान समाजों को देखें तो वर्तमान समाज में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? एनर्जी, ऊर्जा। ऊर्जा आ कहाँ से रही है? तेल आ कहाँ से रहा है? तेल आ रहा है आपके खाड़ी देशों से, यानी ये आपके इराक, ईरान, इन्हीं से तेल आ रहा है। तो अमेरिका का मानना यह था कि अगर इन क्षेत्रों पर हम ही कब्जा कर लें तो हमारा एनर्जी के मामले में भी हम यहाँ पर नंबर वन हो जाएंगे, कोई हमारी टक्कर लेने वाला नहीं होगा। तो यही होता है। तो 2003 में क्या होता है, अमेरिका फिर से एंट्री मार देता है इराक पर, इराक पर फिर से आक्रमण किया जाता है। अब यहाँ पर आक्रमण का नाम यहाँ पर दिया गया है ऑपरेशन इराकी फ्रीडम, यानी इराक पर सैन्य हमला इस नाम से किया जाता है, ऑपरेशन इराकी फ्रीडम। यानी अमेरिका ने यहाँ पर यह बताने की कोशिश की है कि भाई इराक के पास जो है यहाँ पर परमाणु हथियार हैं, तो इस वजह से अमेरिका जो है इन पर हमला कर रहा है। यानी अमेरिका ने रीजन ये बताया है कि भाई यहाँ पर अमेरिका ने कहा है इराक पर परमाणु हथियार हैं और परमाणु हथियार ऐसे हैं जो कि पूरे के पूरे समाज को तबाह कर सकते हैं। यानी यहाँ पर इन्हें वीपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन यानी कि सामूहिक संहार के हथियार, तो सामूहिक संहार के हथियार परमाणु हथियार ही होता है जो कि एक बार कहीं भी चला दिया जाए तो लाखों की संख्या में लोग उसकी चपेट में आ जाते हैं। तो अमेरिका ने इस शक के आधार पर इराक में एंट्री मार दी है। बहरहाल यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र संघ ने कोई अनुमति नहीं दी है, लेकिन अमेरिका मानने वाला कहाँ है, अमेरिका तो घुस गया यहाँ पर। तो अमेरिका का घुसने का रीजन क्या था, यानी इस हमले का मकसद क्या था, कुछ और ही था। यानी कि यहाँ पर अमेरिका का हमले का मकसद ये था कि तेल भंडार पर नियंत्रण कर लेना और इराक में अमेरिका की मनपसंद सरकार कायम रखना। यानी रीजन क्या है कि अमेरिका अपनी मनपसंद सरकार यानी कठपुतली सरकार यहाँ पे कायम कर देगा, उसके दम पर क्या होगा, अमेरिका अपना शासन चलाएगा, यहाँ के तेल के रिसोर्स है उन पर भी कब्जा कर लेगा, तेल बेचेगा, उससे आमदनी होगी। तो आप देख सकते हैं अमेरिका कैसे अपने उसका जो अमेरिका का चरित्र जो है दिनों दिन बदलता जा रहा है। आपके सामने एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर सद्दाम हुसैन का ही शासन है, यहाँ पर जबरदस्त कार्रवाई हुई है, लगभग अमेरिका को भी यहाँ पे भारी क्षति उठानी पड़ी है, तीन हज़ार से ज़्यादा सैनिक यहाँ पे मारे भी गए हैं, लगभग पचास हज़ार नागरिक यहाँ की कार्रवाई में भी मारे गए हैं, पचास हज़ार नागरिक जो है यहाँ पर इराक में भी मारे गए हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि इराक पर अमेरिका का हमला जो है कहीं ना कहीं राजनीतिक धरातल पर असफल सिद्ध हुआ। यानी कि बेशक ये लोग इराक में जो है एंट्री मार गए हों, इराक में इन्होंने कुछ भी किया हो, लेकिन राजनीति में इसकी बहुत ज़बरदस्त तरीके से आलोचना हुई है, ज़बरदस्त तरीके से। देखिए एक फोटो था, वो फोटोग्राफ मैं दिखाना भूल गया हूँ, ये फोटो है, आप देख पा रहे हैं, आप समझ रहे होंगे यहाँ पर एक हाईवे है और हाईवे के दोनों ओर वाहन पड़े हुए हैं। ये कब का चित्र है? ये चित्र है आपका यहाँ पर हाईवे ऑफ डेथ के नाम से जाना जाता है। नाइनटीन नाइनटी वन जो खाड़ी युद्ध के दौरान ये हुआ था, तो उस युद्ध का ये यहाँ पर चित्र है ये। तो हाईवे ऑफ डेथ के नाम से फेमस है ये चित्र ये वाला। यानी आप देखेंगे यहाँ पर जले टूटे वाहनों की तस्वीर है। हाईवे ऑफ डेथ यानी मृत्यु का राजपथ कहा जाता है। तो कुवैत और बसरा के बीच में सड़क है ये। और पहले खाड़ी युद्ध के दौरान अमेरिका ने यहाँ पर हमला किया था विमानों से, तो इस वजह से यहाँ पर तमाम लोग जो ट्रैफिक में ट्रैफिक में फंसे हुए थे, तमाम लोग मर गए थे, काफ़ी लोग यहाँ पर छोड़ छोड़ के भाग गए थे। तो आप देखेंगे इस तरह का जो हमला हुआ है ये, यानी इस तरह की जो कार्रवाई हुई है, इसमें तमाम आम लोगों की जान भी गई है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो विद्वान हैं, यानी अनेक विद्वानों पर्यवेक्षकों ने इसे युद्ध अपराध की संज्ञा दी है और जेनेवा समझौते का उल्लंघन माना है। जेनेवा समझौता यही कहता है, शांति कायम करने की बात कहता है, पीस की बात कहता है। तो कहीं ना कहीं अमेरिका ने भी यहाँ पे मनमानी दिखाई है और यहाँ पर पूरे हाईवे को हाईवे ऑफ डेथ में परिणत कर दिया है, पूरे हाईवे को बदल दिया है, यानी मृत्यु के हाईवे में बदल दिया, मृत्यु का राजपथ बना दिया है। तो हाईवे ऑफ डेथ के नाम से ये तस्वीर, ये आपकी प्रथम खाड़ी युद्ध की तस्वीर है। तो दूसरा खाड़ी युद्ध आप ऊपर नीचे देख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, जो आपने इराक पर देख लिया। तो अमेरिका को यहाँ पर आलोचना वगैरह भी हुई है, लेकिन अमेरिका मानने वाला कहाँ है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अगली हेडिंग है वर्चस्व क्या होता है, यानी जो वर्चस्व वर्चस्व की लड़ाई है, वर्चस्व होता क्या है वो हम यहाँ पर देखेंगे।
वर्चस्व की बात कर लेते हैं हम। देखिए, आपने देखा होगा कि हमारे आम जीवन में या फिर हमारी रोजाना की जो लाइफ स्टाइल है, वहाँ पर हम देखते हैं कोई ना कोई आदमी हमें दबाने की कोशिश कर रहा होता है हमारे इर्द गिर्द, या फिर कोई ऐसा आदमी होता है जो अपने आप को बहुत ताकतवर दिखाने की कोशिश करता है, हर मामले में हस्तक्षेप करता है। तो कहीं ना कहीं हम ये कहते हैं कि भाई यह आद, जो आदमी है ताकतवर बनने पर तुला हुआ है। ऐसे ही तमाम देश हैं। तो वो देश ये चाहते हैं कि कहीं ना कहीं हम अपने इर्द गिर्द, अपने आसपास के अड़ोसी पड़ोसी देशों पर अपना अपना वर्चस्व हावी रख पाएँ, अपनी ताकत हावी रख पाएँ, ताकि वो लोग हमारी बात मानें। तो यहीं से कहीं जो है वर्चस्व की लड़ाई निकल कर आती है। तो ये वर्चस्व की भावना आती क्यों है, यानी कि ये रखना क्यों चाहते हैं, यानी कि ये सैन्य ताकत प्रभुत्व के दम पर, आर्थिक शक्ति के रूप में, राजनीतिक रुतबे के रूप में, सांस्कृतिक बढ़त के रूप में, इन सब रूपों में ये लोग क्या चाहते हैं, वर्चस्व कायम करना चाहते हैं। तो आपने शीत युद्ध का दौर तो पढ़ा ही पढ़ा है। शीत युद्ध में था क्या, वर्चस्व की लड़ाई थी, यानी दो खेमे बटे हुए थे, एक यूएसए और दूसरी तरफ यूएसएसआर। दोनों ही अपने वर्चस्व की जंग लड़ रहे थे। एक कह रहा था नहीं हम आगे हैं, दूसरा कह रहा था नहीं हम आगे हैं, एक कह रहा था कि नहीं हम यहाँ पर अपने पूरा दुनिया को अपने अधीन लेकर आएंगे, दूसरा कह रहा था हम अपने अधीन लेकर आएंगे। तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे इस लड़ाई में जो है कहीं ना कहीं जब सोवियत संघ का विघटन हो गया है तो एक बार फिर से स्थिति बिल्कुल क्लियर हो गई है कि यहाँ पर एक एकमात्र महाशक्ति अमेरिका ही है, यानी कि अमेरिका ही यहाँ पर एकमात्र महाशक्ति है। तो यहाँ पर ये बात आपको निकल कर आई है। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जो जो व्यवस्था है जिसमें केवल एक महाशक्ति है और एक महाशक्ति के अधीन पूरी शक्तियां हैं, तो ये एक ध्रुवीय व्यवस्था ऐसे कहा जाता है। यानी आपने देखा था कि शीत युद्ध के दौरान दो ध्रुव बन गए थे, यानी एक यूएसए के फेवर में और दूसरा यूएसएसआर के फेवर में। तो यहाँ पर जब यूएसएसआर का विघटन हो गया है तो फिर से अमेरिका का वर्चस्व कायम हुआ है, तो कहीं ना कहीं ये एक ध्रुवीय व्यवस्था कायम हुई है। ध्रुव का मतलब तो जानते होंगे नॉर्थ पोल साउथ पोल भौतिक रूप से। तो हमने मान लिया है कि नॉर्थ के रूप में अमेरिका वाले हैं और साउथ के रूप में यूएसएसआर वाले हैं, तो हमने ये मान लिया कि दो ध्रुव बन गए हैं, लोगों का झुकाव दो ध्रुवों की तरफ आभासी रूप में मान लिया है हमने। तो वर्चस्व है क्या, यानी वर्चस्व का अर्थ यहाँ पे बताया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में अगर वर्चस्व देखें तो इसका मतलब है ताकत का एक ही केंद्र हो, और इसे वर्चस्व यानी हेगेमनी शब्द के इस्तेमाल से वर्णित करना ज्यादा उचित होगा। ये साफ साफ कहने का मतलब क्या है कि जब ताकत का केवल और केवल एक केंद्र हो तो उसे हम क्या कहते हैं, वर्चस्व कहते हैं। ठीक है, केवल ताकत का एक केंद्र हो तो उसे वर्चस्व कहते हैं। हेगेमनी शब्द जो है ये प्राचीन आपका यूनान से निकल कर आया है, यानी कि यहाँ पर इसका प्रयोग जो है प्राचीन यूनान के अन्य नगर राज्यों की तुलना में एथेंस की प्रबलता को इंगित करने के लिए किया जाता था। एथेंस नगर की प्रबलता को वहां पर इंगित करने के लिए, यानी कि यहाँ पर कंपैरिजन किया जाता था यूनान के और नगरों का, किससे, एथेंस से किया जाता था। तो वहां पर हेगेमनी शब्द का प्रयोग किया जाता था। ठीक है, तो यहां से वर्चस्व निकल कर आया है।
बहरहाल वर्चस्व को हम सैन्य शक्ति के रूप में देखते हैं, यानी सैन्य शक्ति के रूप में हम देखेंगे भाई सैन्य शक्ति के रूप में अमेरिका का क्या वर्चस्व है, तो हम इस सैन्य शक्ति के अर्थ में से हम देख रहे हैं। आप लोग सभी लोग जानते हैं कि भाई सैन्य शक्ति के मामले में अमेरिका का कोई टक्कर लेने वाला नहीं है। क्यों नहीं है ये भी आप जानते हैं, इसका रीजन हम जानेंगे अभी क्यों नहीं है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अमेरिका जो आज दिनों दिन आगे बढ़ता जा रहा है, उसका आगे बढ़ने का रीजन यही है उसकी सैन्य ताकत। यानी अमेरिका अपनी सैन्य ताकत पर सबसे ज़्यादा खर्चा करता है, सबसे ज़्यादा खर्चा करने वाला देश है। दुनिया में सबसे ज़्यादा जो अपना बजट जो है कहा जाए, अपनी जीडीपी का सबसे बड़ा हिस्सा जो है अमेरिका अपनी सैन्य ताकत पर खर्च कर देता है, यानी कि आर्मी के रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर खर्च कर देता है, यानी हथियार बनाने पर खर्च कर देता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है अमेरिका की मौजूदा ताकत की रीढ़ जो है उसकी बड़ी चढ़ी सैन्य शक्ति है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर निकल कर आती है। यानी आज अमेरिका अपनी सेना के दम पर ही जो है दुनिया में कहीं भी अपना जो है दबदबा कायम करने की क्षमता रखता है। रीजन है यहाँ पर अगर हम देखें तो अमेरिका की सेना से टकराना किसी के लिए संभव बात आज की डेट में भी नहीं है। चाहे बेशक रसिया कितना भी बड़ा हो, रसिया कितना बड़ा प्रतिद्वंदी हो, चाइना कितना भी बड़ा हो, कितना भी बड़ा प्रतिद्वंदी हो, लेकिन कहीं ना कहीं किसी ना किसी मामले में हम जो है आज भी अमेरिका से बहुत पीछे हैं। ये बात हमें स्वीकार करनी पड़ेगी, ये बात आप जानते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने अमेरिका के नीचे एक बारह ताकतवर देशों की जीडीपी दिखाई गई है और बताया गया है कि वो कितना कितना अपनी सैन्य क्षमता पे खर्च करते हैं, यानी जितना बारह देश खर्च करते हैं उतना अकेला अमेरिका करता है। आपको नीचे यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि जितना ये बारह देश मिलकर कर रहे हैं उतना अमेरिका अकेला जो है खर्च कर रहा है जीडीपी पर। यानी अमेरिका जो अपना रक्षा बजट अमेरिका का जो है छः सौ दो दशमलव आठ अरब डॉलर में है, समझ रहे हैं आप। यानी अमेरिका का रक्षा बजट कितना है, छः सौ दो अरब डॉलर के करीब है रक्षा बजट, यानी कि बारह छोटे छोटे देशों का रक्षा बजट मिला दिया जाए तो इतना इतना जो बजट है इतना अमेरिका का है, अकेला अमेरिका का है। तो समझ सकते हैं अमेरिका से टक्कर लेना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। यानी अभी आपका ये बजट दिखाया गया है, यानी सेकंड नंबर पर चाइना, रूस, चौथे पर सऊदी अरब, पांचवें में ग्रेट ब्रिटेन, छठवें में भारत, ठीक है। तो यानी कि इतना हैवी जो बजट है अमेरिका का, भारी भरकम, यानी बारह देशों का मिलाकर रख दिया जाए फिर भी अमेरिका का बजट बहुत ज़्यादा है। तो पहली बात तो यहाँ पर ये निकल कर आएगी। तो यहाँ पर आ, आपने ये बात देख ली, आगे बढ़ते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं, आपने यहाँ पर ये सब चीज़ें नोट कर ली। अब देखिए यहाँ पर जो अमेरिका का जो हमला हुआ था, अमेरिका का, अमेरिका इराक में जो हारा था, तो बेशक उससे सैन्य कमजोरियां यहाँ पर निकल कर आई थी, लेकिन फिर भी अमेरिका ने क्या किया है, रिसर्च डेवलपमेंट के जरिए अपनी शक्तियों को यहाँ फिर से उभारा है, फिर से यहाँ पर अपनी दबदबा, अपनी ताकत कायम की है। यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये छह भागों में अमेरिका ने डिवाइड कर दिया है। यानी आप देख सकते हैं अफ्रीकी कमान, मध्य कमान, यूरोपीय कमान, उत्तरी कमान, पैसिफिक कमान, दक्षिणी कमान।
यानी अमेरिका ने, अमेरिका की जो सेनाएं, सेनाओं को गठन किया गया है, सेनाओं का तो गठन इस हिसाब से किया गया है, इस हिसाब से सेनाओं का गठन किया गया है, उन्हें कमान सौंप दी गई है कि आप ये क्षेत्र देखेंगे, आप ये क्षेत्र देखेंगे। तो ये इस बात को साबित कर रहा है कि अमेरिका कहीं ना कहीं अपने देश तक सीमित नहीं रहना चाहता है, बल्कि पूरी दुनिया में अपना दबा दबदबा कायम करने का जो है पूरा पूरा जो है अपना दमखम दिखा रहा है। तो यहाँ पर वही है, अमेरिकी सशस्त्र सेना की छह अलग अलग कमानों की सैन्य कार्रवाई को यहाँ पर दिखाया गया है। तो ये सब ये बात पता चल रही है साफ साफ कि अमेरिका केवल अपने आप अपने देश तक सीमित नहीं रहना चाहता है, बल्कि उसके विस्तार क्षेत्र में पूरा समूचा विश्व शामिल है। तो ये बात इशारा कर रहा है कि अमेरिका कहीं ना कहीं अपना वर्चस्व बढ़ाने की लगातार कोशिश कर रहा है, और किसके दम पर कर रहा है, सेना के दम पर कर रहा है। आप अगर इतिहास को उठाकर देखें तो इतिहास में भी अगर आपको यही देखने को मिलेगा कि साम्राज्यवाद वाली जो शक्तियां होती थी वो अपनी सैन्य ताकत का प्रयोग चार उद्देश्यों के लिए करती थी। कौन कौन से चार उद्देश्यों के लिए करती थी? जीतने के लिए, ऑब्वियस सी बात है, जब हमें कोई प्रांत जीतना होता था तो हमला करते हैं सेना के दम पर। अपरोध करने के लिए, अपरोध का मतलब आप जानते होंगे, यानी कि संतुलन का काम करते हैं, रोक अथवा संतुलन का काम होता है अपरोध वाला काम, ठीक है। यानी कि एक मान लीजिए कोई एक, एक राज्य है तो ए राज्य की सेना जो है मान लीजिए पचास हजार लोगों की है, तो आपने उसके फेवर यानी उसके काउंटर में जो आपने बी राज्य ने भी यहाँ पर चालीस हजार लोगों की सेना तैनात कर दी, तो ये क्या हो गया, अपरोध वाली भावना हो गई, यानी हम कहीं ना कहीं इसका टक्कर ले रहे हैं, टक्कर लेने में सक्षम है। दंड देने के लिए करते थे, बिल्कुल सही बात है, यानी कि हमें लगता है कोई व्यक्ति अन्यायी है, अधर्मी है, तो पुराने समय में हम दंड देने के लिए सेना का प्रयोग करते थे। इसके अलावा किसी क्षेत्र में जो है कानून व्यवस्था जो है बदहाल होती थी या फिर वहां पर बहुत ज़्यादा आतंकित करने वाला माहौल होता था, तो वहां पर हस्तक्षेप करना पड़ता था, तो उसमें हम सेना का प्रयोग करते थे। तो इस तरह से सेना का प्रयोग पुराने समय में भी चार जगहों पर होता है, जीतने के लिए, अपरोध के लिए, अपराध के लिए नहीं है, अपरोध के लिए है। समझने वाली बात है, कल ही आपने एक शब्द पढ़ा है अपरोध। देखिए इस तरह के कोई शब्द आते हैं, वो शब्द का वहां पर डिफाइन किया हुआ होता है, तो नोट करके आप लिख लिया कीजिए। तो कल के अध्याय में आपने अपरोध देखा है, तो अमेरिका ने जो है अच्छे से इस अपरोध वाला वर्ड जो है यूज किया है, ठीक है, सॉरी अमेरिका ने नहीं, यूएसएसआर ने प्रयोग किया था अपरोध वाला, ठीक है। तो यहाँ पर अमेरिका ने तो अच्छे से अपनी सैन्य ताकत का प्रयोग किया है। अगला अमेरिका का देखेंगे ढांचागत ताकत, यानी अमेरिका का ये ढांचागत ताकत वर्चस्व जो है, अमेरिका ने ढांचागत ताकत में अपना वर्चस्व कैसे कायम किया है वो भी हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए यहाँ पर अगर निकल कर आती है, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज जो वैश्विक अर्थव्यवस्था का जो दौर चल रहा है, यानी पूरा इकोनॉमी जो है ग्लोबलाइज है, यानी आप देखेंगे पूरा सुई की नोक से लेकर हर चीज़ जो है कहीं ना कहीं ग्लोबलाइज है। हर चीज़ के प्राइस जो होते हैं अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर तय किए जाते हैं, चाहे क्रूड ऑयल हो, कोई भी जो चीज़ें हो, टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी तकनीकी वगैरह हो, हर चीज़ के प्राइस जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनका मूल्यांकन किया जाता है, अवमूल्यन किया जाता है। ये बात आप जानते हैं, देखते होंगे। तो आज जो है वैश्विक अर्थव्यवस्था का यहाँ पर परिप्रेक्ष्य यानी पूरा परिवेश है। तो वैश्विक अर्थव्यवस्था के जो परिवेश में आप देखेंगे ज़्यादातर अर्थव्यवस्था का जो नियंत्रण और जो कह सकते हैं टेक्नोलॉजी के मामले में नियंत्रण अमेरिका के हाथ में है। तो अमेरिका की अर्थव्यवस्था में अच्छी खासी अपनी मनमर्जी चलती है।
तो ये जो है चीज़ों को बनाए रखने में, उन्हें बरकरार रखने में ये यहाँ पर हस्तक्षेप करता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से अमेरिका जो है अपना वर्चस्व कायम, दबदबा कायम रख पर पाता है यहाँ पर। यानी कि यहाँ पर आप वही सब चीज़ें देखेंगे, यहाँ पर इस तरह से अमेरिका जो है अपना वर्चस्व जो है अर्थव्यवस्था की मदद से अपना वर्चस्व कायम करने में एक भूमिका निभा रहा है। यहाँ पर अगर हम विश्वव्यापी अर्थव्यवस्था की एक झलक देखें तो यहाँ पर देखेंगे सार्वजनिक वस्तुओं को मुहैया कराने की अमेरिका की भूमिका में ये हमें मिलती है। सार्वजनिक वस्तुएं यहाँ पर वो वस्तुएं हैं जिसमें ऐसी चीज़ें जो कि सभी के लिए उपलब्ध हों, यानी कि कोई भी उपलब्ध कर सके, इन पर कोई सी तरह की रोक टोक ना हो, चाहे स्वच्छ वायु हो, सड़क पर जो है, ये सब सार्वजनिक वस्तु के उदाहरण हैं। तो अमेरिका जो है लगातार क्या करता है, अर्थव्यवस्था को बनाए रखने के लिए सार्वजनिक वस्तु के साधन होते हैं, यानी कि मान लीजिए ट्रांसपोर्टेशन के जो जो साधन हैं उन पर अपना नियंत्रण बनाए रखता है। कैसे बनाए रखता है वो भी हम देख ले रहे हैं। अमेरिका ने ये बात तो आप लोग सब लोग जानते हैं कि मोस्टली जो हमारा व्यापार होता है वो 95% हमारे भारत का व्यापार किससे होता है, समुद्र के जरिए होता है, क्योंकि हमारा जो भारी भरकम सामान है समुद्र के जरिए लाया जाता है। बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव, बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट सामान होता है, वो वायुयान के थ्रू आ जाता है। लेकिन पचानवे फीसद हमारा व्यापार जो है समुद्र के जरिए होता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार समुद्र के जरिए होता है, ये बात हम जानते हैं। तो पूरे दुनिया में जो है सात महासागर हैं, ये बात आपको पता है, ये बात आप जानते हैं। तो अमेरिका ने क्या किया है, अमेरिका ने इन सभी महासागरों में अपने अपने जो नौसैनिक युद्धक जहाज हैं तैनात कर दिए हैं। समझ रहे हैं आप? यानी अमेरिका ने क्या किया है, जितने समुद्री व्यापार मार्ग हैं इनकी आवाजाही के नियम बनाए हैं और इनकी आवाजाही के लिए यहाँ पर इसने क्या किया है, अपनी यहाँ पर नौसेना तैनात कर दी है ताकि कोई बीच में हस्तक्षेप करने वाला ना हो। किसी समय पर तो ब्रिटेन वाले जो होते थे ये भूमिका निभाते थे, ब्रिटेन वाले जो होते अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भूमिका निभाते थे, महासागरों की निगरानी करते थे। लेकिन वर्तमान में हम देखेंगे अमेरिका वाले जो है, अमेरिका की जो नौसेना है वो यहाँ पर भूमिका निभाती है। यानी अमेरिका की नौसेना जो है लगभग सभी महासागरों में इसके जो है पोत स्थित हैं, सभी महासागरों में इसके जो है कह सकते हैं जो आपके युद्धक पोत होते हैं वो तैनात किए गए हैं। वो इसीलिए तैनात किए गए हैं कि विश्व भर में कोई भी घटनाक्रम घटित हो तो तत्काल हम वहाँ पे कार्रवाई कर सकें। तो कहीं ना कहीं अमेरिका जो इस तरह की भावना या इस तरह के प्रयोग कर रहा है तो ये बात साफ साफ स्पष्ट है कि अमेरिका यही चाहता है कि हम केवल अमेरिका तक सीमित ना रहें, समूचे विश्व पर कब्जा जमाएं। ये आप समझ रहे होंगे, जब सी रूट पर कब्जा कर सकता है, सी रूटों की निगरानी कर रहा है, तो सी रूटों की निगरानी का मतलब क्या है? अब मान लीजिए कोई उसका जो अमेरिका का पोत जो है हिंद महासागर में तैनात है, तो हिंद महासागर में जो तैनात उसका युद्धक पोत होगा उसमें न्यूक्लियर मिसाइल वगैरह भी होंगी, सब कुछ होगा उसमें, तो उसकी मदद से वो भारत पर भी हमला कर सकता है, चाइना पर भी हमला कर सकता है, खाड़ी के देशों पर भी अपना दबदबा कायम कर सकता है। तो केवल वहाँ पर सेना जो है आ, समुद्र की निगरानी थोड़ी ना हुई, वहाँ उसके जरिए तो पूरे सभी देशों पर कब्जा भी कर सकता है, वो किसी देश पर अटैक भी कर सकता है वो। तो कहीं ना कहीं अगर बड़े टर्म में देखें, लॉन्ग टर्म में देखें, तो अमेरिका एक दीर्घकालिक नीति बनाते हुए लगभग पूरी दुनिया को अपने कब्जे में लेने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा है। तो उसका नमूना आपके सामने यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हम इसे पॉइंट को अब आप लिख लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा यहाँ पर, ठीक है।
यहाँ पर आप लिख लेना, यहाँ पर सेकंड, देखिए पॉइंट नंबर मैं पॉइंट भूल जाता हूँ, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरे साथ है। यहाँ आपने सेकंड पॉइंट शायद लिखा था, अब आपका थर्ड पॉइंट है। थर्ड पॉइंट के रूप में एक लाइन में आप अपने लिख लेना थर्ड पॉइंट यहाँ पर कि अमेरिका यहाँ पर जो है समुद्री व्यापार मार्गों पर आवाजाही के नियम तय करता है, अंतर्राष्ट्रीय समुद्र के में आबाद आवाजाही को सुनिश्चित करता है, ठीक है। यहाँ पर आप थर्ड पॉइंट के रूप में लिख लेना यहाँ पर ये, तो आपका केवल इतना ही पॉइंट हो गया। तो आपने ये लिख लिया कि व्यापार में कैसे भूमिका निभा रहा है, तो व्यापार में भूमिका इसने इस तरह से निभाई है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब वर्तमान में एक एग्जाम्पल और बताया गया है, यहाँ पर एक एग्जाम्पल ये बताया गया है कि वर्तमान में जो आप वर्ल्ड वाइड वेब देख रहे हैं, यानी कि इंटरनेट जो देख रहे हैं, इंटरनेट का युग देख रहे हैं, तो इंटरनेट आया कहाँ से? देखिए इंटरनेट अमेरिकी सैन्य अनुसंधान का एक परिणाम है। आप समझ रहे होंगे 1950 के दशक में रशियन जो है स्पाइयों से बचने के लिए, रशियन जासूसों से बचने के लिए इंटरनेट का तंत्र बुना गया था, ताकि जो उनकी आर्मी की सूचनाएं हैं उनका आदान प्रदान द्रुत गति से हो सके और उन्हें कोई उन्हें डिकोड ना कर पाए। लेकिन धीरे धीरे करके जो क्या है, ये टेक्नोलॉजी बाहर के लोगों को भी दी गई और ऐसे करके यहाँ पर इंटरनेट की नींव पड़ी। तो आज आप हम सब लोग कहीं ना कहीं इंटरनेट का लाभ उठा रहे हैं, ये बात आप जानते हैं। तो इंटरनेट पे मौजूद हर चीज़ जो है वो अमेरिका के अधीन है। आप ऐसे समझ लीजिए, आप जो वीडियो देख रहे हैं यूट्यूब पर, ये यूट्यूब भी जो है अमेरिका का है, समझ रहे हैं आप। गूगल आप यूज कर रहे हैं, गूगल पर आपका जीमेल का अकाउंट है, वो भी अमेरिका का है। ऐप भी चला रहे हैं, वो भी अमेरिका का है। ट्विटर चला रहे हैं, वो भी अमेरिका का है। यानी मोस्टली जितना कुछ आप, आप यहाँ पर सर्फिंग कर रहे हैं, जितना भी आप यहाँ पर खोजबीन कर रहे हैं, जितना भी देख रहे हैं, सबका डेटाबेस अमेरिका के पास मौजूद हो रहा है, स्टोर हो रहा है। यानी मान लीजिए कल अगर भारत से संबंध अमेरिका के खराब हो जाएं और अमेरिका ये कह दे हम बिल्कुल सर्विस देंगे नहीं, यूट्यूब की नहीं देंगे या जीमेल की नहीं देंगे, तब अचानक से क्या होगा, आप समझ सकते हैं। तो कहीं ना कहीं हम लोग इसकी टेक्नोलॉजी के आगे लगभग पूरी दुनिया जो है घुटने टेकती जा रही है। तो यही रीजन है कि अमेरिका दिनों दिन आगे बढ़ता जा रहा है। तो यहाँ पर आप इसमें नोट करके देख लेना ये वाला, देखिए ये बात बहुत कम लोग जानते होंगे, तो यहाँ पर नोट करके लिख लेना, इंटरनेट जो है वो अमेरिकी सैन्य अनुसंधान का परिणाम है और ये 1950 में शुरू किया गया था सैन्य अनुसंधान, ठीक है। तो ये नोट करके आपने लिख लिया होगा। इसके अलावा अगर हम विश्व की अर्थव्यवस्था में देखें, विश्व की अर्थव्यवस्था में अमेरिका का जो प्रतिशत है 21% हिस्सा है, और साथ ही साथ अगर यूरोपीय संघ का व्यापार भी इसमें शामिल कर दें तो ऐसे करके अमेरिका की हिस्सेदारी 14% हो जाएगी। यानी यदि विश्व के व्यापार में यूरोपीय संघ का जो व्यापार है ये भी शामिल कर दें तो इसके व्यापार में क्या है, अमेरिका की कुल भागीदारी कितनी हो जाएगी, 14% हो जाएगी। ये चौथा पॉइंट और चौथे का सब पॉइंट आप लिख लेना। ठीक है, यहाँ पर जीडीपी बताया गई, बताई गई है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 2018 यानी कि यहाँ पर अमेरिका का कितना योगदान इक्कीस दशमलव चार आठ फीसद है। ये जीडीपी पीपीपी लिखा हुआ है, यानी पीपीपी का मतलब यहाँ पर ही है परचेजिंग पावर पैरिटी के अकॉर्डिंग जीडीपी कितनी है वो भी बताई गई है यहाँ पर। तो यहाँ पर परचेजिंग पावर जो है पैरिटी के संदर्भ में यहाँ पर चाइना आगे है, उसके बाद अमेरिका है, फिर तीसरे नंबर पर भारत आ जाता है। ठीक है, यानी इसका मतलब यह है किसी राष्ट्र की मुद्रा में वस्तुओं और सेवाओं की वास्तविक खरीदारी कितनी हो रही है। तो आप समझ रहे होंगे चाइना वाले खरीदने में नंबर वन है, उसके बाद अमेरिका, फिर भारत वाले हैं। ठीक है, वैसे अगर जीडीपी के संदर्भ में देखें सबसे बड़ी जीडीपी अमेरिका की ही है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं तो अर्थव्यवस्था में भी आप समझ रहे होंगे कि अर्थव्यवस्था में खास करके इसका वर्चस्व है। जितनी लीडिंग कंपनियाँ हैं, चाहे वो आप समझ सकते हैं टेक्नोलॉजी की लीडिंग कंपनियाँ हों या फिर किसी भी मोबाइल से लेकर कोई भी ब्रांड की कंपनियाँ हों, जितनी लीडिंग कंपनियाँ हैं उन सब वो सभी कंपनियाँ अमेरिकी कंपनियाँ हैं। तो इस वजह से भी अमेरिका का दबदबा बना हुआ है। उसके अलावा यहाँ पर इसने अमेरिका ने जो ब्रेटन वुड प्रणाली बनाई थी, तो ब्रेटन वुड प्रणाली बेशक उस समय समाप्त हो गई हो, लेकिन ब्रेटन वुड प्रणाली के माध्यम से उसकी जो व्यवस्था थी, उसकी जो अवसंरचना थी, बुनियादी संरचना थी, वो संरचना आज भी इसकी जो संरचना हम देखेंगे वो विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के माध्यम से देखने को मिलती है। नहीं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक पर कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट रूप में अमेरिका का ही वर्चस्व है। तो यहाँ पर आज भी अमेरिका का हस्तक्षेप देखने को मिलता है। आप देखते होंगे विश्व बैंक, आईएमएफ जो है पूरा अमेरिका के दबाव में ही काम करते हैं। तमाम बार आपने देखा होगा अखबारों में आर्टिकल पढ़े होंगे कि इन संस्थानों को अमेरिका के वर्चस्व से बाहर होने की जरूरत है, अमेरिका के दबदबे से बाहर निकल, निकलने की जरूरत है, तभी ये अपना स्वतंत्र रूप से काम कर पाएंगे। तो ये बात यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे करके। अब देखिए यहाँ पर एक और यहाँ पर बात समझ में आएगी, जो आपने जाबू नाम का लड़का पढ़ा था, जाबू नाम का लड़का डरबन वाला आपने लड़का देखा था, तो यहाँ पर एक डिग्री के रूप में बताया गया है कि अमेरिका ने क्या किया व्यवसाय में अपना जो वर्चस्व जमाने के लिए अमेरिका में एक डिग्री स्टार्ट कर दी गई। इस डिग्री का नाम था मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की अकादमिक डिग्री। तो ये एमबीए की डिग्री की जो धारणा निकल कर आई वो अमेरिका से ही निकल कर आई है। यानी अभी आप देख रहे होंगे हर यूनिवर्सिटी में, हर बड़े बड़े कॉलेज में, प्रतिष्ठान में जो है एमबीए की डिग्री करवाई जाती है। यानी भारत में जो है ऑफिशियली अगर देखें गवर्नमेंट के थ्रू तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट की स्थापना किसके लिए की गई है? केवल इसीलिए की गई है ताकि एमबीए होल्डर यहाँ पर निकल सकें, एमबीए की डिग्री धारक यहाँ से निकल सकें। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट की स्थापना है इसकी वजह से की गई है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो आई आई है, जो आपका जो एमबीए है, तो एमबीए सबसे पहले एमबीए के बारे में आप देखेंगे, बिजनेस के बारे में, यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ पेनिसिल्वेनिया में व्हार्टन स्कूल में विश्व का पहला बिजनेस स्कूल खोला गया और यहीं पर अठारह सौ इक्यासी में जो है बिजनेस स्कूल की स्थापना की गई थी। बाद में एमबीए की शुरुआती पाठ्यक्रम जो है उन्नीस सौ में प्रारंभ, प्रारंभ हुआ और ऐसे करके देखते जाएंगे समूचे विश्व में एमबीए काफ़ी लोकप्रिय हुआ, कई देशों के पाठ्यक्रमों में इसे शामिल किया गया और आज एक प्रोफेशनल डिग्री के रूप में, एक पेशेवर डिग्री के रूप में, एक प्रतिष्ठित डिग्री के रूप में एमबीए प्रसिद्ध भी है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं कि अमेरिका ने कहीं ना कहीं यहाँ पर भी एक मानसिक रूप से कह दिया जाए या फिर ये कह दिया जाए कि अमेरिका ने जो बौद्धिक रूप से लोगों को अपने अधीन बना लिया इसके जरिए। तो यहाँ पर आप ये नोट करके एक लगा देना। देखिए ये वैसे पॉइंट के रूप में लिखने का इस, इसका कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर इतिहास के रूप में लिख सकते हैं कि एमबीए की डिग्री का प्रचलन कहाँ से हुआ है, कहाँ से निकल कर आई है, तो ये आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो नोट में आप यहाँ से लेकर यहाँ लिख लेना और यहाँ पूरा ये यहाँ से लेकर सब पॉइंट करके यहाँ तक आप लिख लेना, तो आपको पता चल जाएगा जो एमबीए की डिग्री है वर्तमान में ये कहाँ से आई है। ठीक है, तो ये अमेरिका की ही then है, एमबीए की डिग्री आप देख पा रहे हैं वो अमेरिका की ही then है। आगे बढ़ते हैं, वर्चस्व सांस्कृतिक अर्थ में, संस्कृति के अर्थ में हम देखें तो संस्कृत के अर्थ में वर्चस्व इसने कैसे कायम किया है वो भी हम यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर अमेरिका की अगर हम बात कर लें तो अमेरिका ने सांस्कृतिक अर्थ में भी यहाँ पर दबदबा कायम करने की कोशिश की है। इसका मानना यह है कि भाई लोगों को सैन्य ताकत के दम पर तो हम उनको अपने अधीन कर ही सकते हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है सामाजिक, राजनीतिक और खास करके जो यहाँ पर सांस्कृतिक कल्चर है उसके जरिए भी किसी व्यक्ति का ध्यान हम भंग कर सकते हैं, किसी देश, किसी व्यक्ति को अपने अधीन हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे सांस्कृतिक पावर भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने देखा होगा तमाम लोग जो हैं अमेरिका के वर्चस्वशाली वैभव को देखकर अमेरिका में लालायित होते हैं कि भाई अमेरिका में बेटर जीवन स्तर है, अमेरिका में लाइफ स्टाइल बेटर है, इंडिया से बेटर है। आप, आप सभी सोचते हैं, हम भी सोचते हैं, आप सभी को लगता है कि भाई एक बार हमें अमेरिका जाने का मौका मिल जाए, अमेरिका की किसी बड़ी फर्म में हमें जो है नौकरी मिल जाए, हमारी लाइफ सेटल हो जाएगी। सभी लोग ऐसा मानते हैं, मानते हैं नहीं मानते हैं? यानी आप इस बात का नमूना भी देख सकते हैं, फोर्टी परसेंट आपके यानी कि अमेरिका में जितने भी जितने भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, जितने भी बड़े उद्योग हैं, वहाँ पे चालीस परसेंट से ज़्यादा लोग भारतीय कार्यरत हैं। आप इस बात का नमूना भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं यहाँ पर अमेरिका ने जो है विचारधारा का इस्तेमाल किया है, यानी कि लोगों को अपनी ओर खींचने में विचारधारा यानी कि सांस्कृतिक विचारधारा भी इसकी जो है यहाँ पे कारगर रही है। और इसके जरिए भी यहाँ पर ये जो है आप देखेंगे यानी बिना जोर जबरदस्ती के या रजामंदी दोनों से ही ये काम इसके जरिए ले सकता है। यह सबसे बड़ा पहलू है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यानी लोग अच्छे जीवन की तलाश में आज अमेरिका की ओर उन्मुख हो रहे हैं, यानी कि जो, जो इसके बारे में धारणाएं प्रचलित हैं, जैसे अमेरिका में ये है वो है, तो उन सब का जो है फायदा किसे मिल रहा है, अमेरिका को मिल रहा है। यानी अमेरिका लगातार और ताकतवर होता जा रहा है। यानी तमाम लोग क्या है बेहतर भविष्य की तलाश में, बेहतर अवसरों की तलाश में, बेहतर रोजगार की तलाश में अमेरिका की ओर उन्मुख हो रहे हैं। तो इसकी वजह से आप देखेंगे कहीं ना कहीं अमेरिका जो है लोगों के दिल और दिमाग पर कितना ज़्यादा हावी होता जा रहा है और सांस्कृतिक रूप से भी अमेरिका जो है लोगों की जो कह सकते हैं कल्चर पर चोट कर रहा है। आप समझ सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर वही एग्जाम्पल यहाँ पर बताया गया है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप पांचवा पॉइंट यहाँ पर ये लिख लेना, ठीक है, ये पॉइंट यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, आ, लिख लेना ये, ठीक है, ये पांचवा पॉइंट यहाँ तक लिख लेना कि आज यहाँ पर लिख लेना अच्छे जीवन के बारे में, <clears throat> ठीक है, यहाँ पर लिख लेना, अमेरिका के बारे में धारणाएं पूरे विश्व में प्रचलित हैं, यानी कि जो की जगह लिख लेना अमेरिका के बारे में, ठीक है, अमेरिका के बारे में, यहाँ पर जो की जगह लिख लेना अमेरिका के बारे में, तो पूरा सेंटेंस बन जाएगा। तो आप समझ सकते हैं, इसी से आपको अनुमान लग जाएगा कि हर व्यक्ति यहाँ पर क्या चाह रहा है कि अमेरिका जाएं और बेहतर जीवन स्तर हमारा हो। तो केवल यहाँ तक आप नोट कर लेना पांचवा पॉइंट करके। अब यहाँ पर उस समय घटनाक्रम आपके सामने था, जो आपके यहाँ पर आप देखेंगे नीली जीन्स वाला घटनाक्रम निकल कर आएगा, आंद्रेई वाला घटनाक्रम निकल कर आएगा। तो नीली जीन्स उस समय क्या थी, एक आज़ादी का प्रतीक हुआ करती थी। किसका प्रतीक हुआ करती थी? आज़ादी का सोवियत संघ में प्रतीक हुआ करती थी। तो आप देखेंगे यहाँ पर नीली जीन्स को अमेरिका ने बनाना स्टार्ट कर दिया। अब आप देखिए, समझ रही है, समझ रहे हैं आप, व्यापार बढ़ाना, संस्कृति पर कब्जा करना अमेरिका कितना अच्छे से जानता है। अमेरिका ने क्या किया, जबरदस्त तरीके से नीली जीन्स का जो है निर्यात स्टार्ट कर दिया, नीली जीन्स बनाना स्टार्ट कर दिया। अमेर यानी कि वहाँ पर आप देखेंगे सोवियत संघ में स्थिति ये थी कि यहाँ पर बच्चे अपनी जो साल भर की कमाई होती थी तो उससे चोर बाजार से जो है नीली जीन्स खरीदने के लिए खर्च कर देते थे। ये यहाँ पर एक यहाँ पर देखने को मिलता था सोवियत संघ में, ये स्थिति देखने को मिलती थी उस समय। तो वही बताया गया है कि सोवियत संघ की पूरी की पूरी पीढ़ी जो थी नीली जीन्स अच्छे जीवन की आकांक्षाओं का प्रतीक बन गई थी। तो यहाँ पर आप देखेंगे शीत युद्ध के दौरान अमेरिका ने कैसे करके वहाँ पर लोगों का मनोबल तोड़ा है। और ये आपकी जो नीली जीन्स है, नीली जीन्स की उपेक्षा वगैरह की है, तो उपेक्षा वगैरह करने की वजह से आप देखेंगे कि जो लड़के की माँ होती है, आंद्रेई की माँ होती है, तो वहाँ पर वो कहीं ना कहीं उसका विरोध करती है कि भाई नीली जीन्स पहन के मत आइए, नीली जीन्स जो है असभ्यता का प्रतीक है। असभ्यता का मतलब क्या है, आप देखते होंगे जगह जगह अमेरिका के जो नागरिक आते हैं, घूमने आते हैं, शॉर्ट्स में, ठीक है, आधे आधे कपड़ों में घूमते रहते हैं, तो लोगों को लगता है कि बहुत फ्री माइंड लोग हैं, फ्री माइंड लोग हैं, इस तरह के लोग हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो बच्चा अमेरिका के जो वैभवशाली वर्चस्व से प्रभावित था, यानी जो आंद्रेई था वो नीली जीन्स जो पहने हुए था वो अमेरिका के कल्चर को देख के वो पहने हुए था, उसे लग रहा था कि अमेरिका में नीली जीन्स पहनना एक कूल है। तो ये कहीं ना कहीं आप देखेंगे उसकी माँ से जो उसका विवाद हुआ है, तो वो ये विवाद जो हुआ है तो उस, उसकी वजह से दो पीढ़ियों के बीच खाई पैदा करने में विवाद ये कायम रहा है, ये आप देख सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अमेरिका ने हमारी संस्कृति पर, हमारे कल्चर पर भी चोट पहुंचाई है। इस ये बात मैं ही नहीं कहता हूँ, ये बात यहाँ पर नहीं कही जा रही है, ये बात तमाम भारतीय लोग भी कहते हैं। क्या आप देखते होंगे तमाम आजकल के बच्चे हैं उनके माइंड में यही है कि भाई अमेरिका में ऐसा हो रहा है, अमेरिका में मूवियों में ये दिखाया जाता है, वो दिखाया जाता है, ऐसा यही समाज में होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं हमारा समाज भी दूषित हो रहा है, ये बात बार बार कही भी जाती है, इस संबंध में तमाम लोग अपने अपने सुझाव भी रखते हैं। तो वो बात यहाँ पर बताई गई, इस पैराग्राफ में वही बात यहाँ पर रखी गई है। अब देखिए ये तो आपका ये पॉइंट पूरा वर्चस्व वाला पॉइंट पूरा हो गया। अब अगली हेडिंग है आपकी अमरीकी शक्ति के रास्ते में अवरोध। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि भाई अमेरिकी शक्ति जो है लगातार बढ़ती जा रही है, तो क्या इसके रास्ते में अवरोध भी हैं? यानी कुछ तो ऐसा होगा जिससे अमेरिका की शक्ति नियंत्रित होगी।
तो अवरोध हैं, इसके रास्ते में भी अवरोध हैं। यानी अक्सर कोई भी साम्राज्य हो, साम्राज्य के अंदर जो अंदरूनी कमियां होती हैं वही उसके पतन का कारण होती हैं। तो ऐसा नहीं है कि अमेरिका का साम्राज्य जो अमेरिका दिखा रहा है, दुनिया के साथ दिखावा कर रहा है कि हम कितने भारी भरकम बड़े चौड़ लंबे चौड़े हैं, तो अमेरिका के अंदर कमियां नहीं है। अमेरिका के अंदर कमियां भी हैं, अमेरिका के अंदर भी यहाँ पर व्यवधान है। कैसे कैसे हैं वो भी हम देखेंगे। पहली बात यहाँ पर यह है कि पहला व्यवधान अमेरिका में देखने को मिलेगा कि यहाँ पर अमेरिका की संस्थागत बुनावट है। ये संस्थागत बुनावट क्या है? शासन के तीन अंगों के बीच शक्तियों का बंटवारा हुआ है। तो इस वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पर कार्यपालिका जो है वो सैन्य शक्ति पर जो है लगाम लगाने की कोशिश करती है। यानी कि आप देखते होंगे चार सालों के लिए चुनाव होते हैं, चार सालों के लिए राष्ट्रपति इलेक्ट होता है। यानी कि जनता को लगता है कि हमारा पैसा लगातार सैन्य खर्चे पर जो सैन्य जो है जो अभियानों पर खर्च हो रहा है, तो जनता क्या करती है, राष्ट्रपति बदल देती है। नया राष्ट्रपति जो आता है वो कुछ ना कुछ ऐसे उपाय करता है जिससे जनता खुश हो जाती है। तो यहाँ पर ऐसे देखेंगे कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि संस्थागत बुनावट है, यानी तीनों अंगों के बीच शक्तियों का बंटवारा है। सैन्य शक्ति वहां पर लगातार हावी नहीं हो सकती है, कार्यपालिका ही उसे चलाएगी, ठीक है, और कार्यपालिका भी अपनी मनमर्जी यहाँ पर नहीं कर सकती है। तो आपने पहली बात तो ये समझ ली, यानी अवरोध, पहला अवरोध यहाँ पर अमेरिका को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। दूसरा अवरोध कहाँ है? दूसरा अवरोध यहाँ पर यह है, खास करके आपको देखने को मिलेगा। दूसरी अड़चन ये है कि अमेरिका का समाज अन्य समाजों की तुलना में काफी ज़्यादा जो है जागरूक है, यानी जनसंचार वहां पर अच्छा खासा है। तो वहां की जनता ऐसी नहीं है, हमारे यहाँ की समाज, हमारे यहाँ की तरह समाज नहीं है। अभी आपने पढ़ा होगा कुछ दिनों पहले एक घटना हुई थी जहां पर एक पुलिस ने, एक पुलिस वाले ने क्या किया था, एक ब्लैक पर्सन की हत्या कर दी थी, यानी एक अश्वेत व्यक्ति की हत्या कर दी थी, पुलिस कस्टडी में हत्या हो गई थी उसकी। तो इसके विरोध में पूरा अमेरिका जो था एक सुर में आ गया था और आप देखेंगे एंड में आकर भारी हिंसा भी हुई है इस चीज़ को लेकर, और बाद में आके गवर्नमेंट को उस पुलिस अफसर पर कार्रवाई करनी पड़ी है। तो आप समझ सकते हैं अमेरिकी समाज भारतीय समाज की तरह नहीं है। अमेरिकी समाज जो है बेशक विभिन्न लोगों से मिलकर बना है, लेकिन वहाँ समाज जो है बहुत जल्दी एकजुट हो जाता है, बहुत जल्दी वहाँ पर समाज जो है एक एक मत हो जाता है। तो यहाँ पर यहाँ पर वही सब चीज़ें बताई हैं कि यहाँ पर अमेरिकी समाज जो अपनी प्रगति में उन्मुक्त है, यानी कि यहाँ पर अमेरिका में जनसंचार के साधन समय समय पर वहाँ के जनमत को खास दिशा में मोड़ने की कोशिश करते हैं और इसका प्रभाव कहीं ना कहीं अमेरिका की सैन्य शक्ति पर भी पड़ता है। आपको पता होगा जब वियतनाम वार चल रहा था तो वियतनाम वार की जबरदस्त तरीके से आलोचना स्टार्ट हो गई थी। तो एक ये भी रीजन था कि अमेरिका का जो सैन्य खर्चा हो रहा था इस बात की कटौती करने की कोशिश की जा रही थी। बार बार वहाँ के पत्रकार, वहाँ के छात्र, वहाँ के जो नेता हैं लगातार आरोप लगा रहे थे अमेरिका की सेना पर या अमेरिका की सरकारों पर कि भारत जो अमेरिका की जनता का पैसा है आप वियतनाम वार पर खर्च करते जा रहे हैं और लेकिन फिर भी आपको वहाँ पर सफलता नहीं मिल रही है। तो कहीं ना कहीं वहाँ पर जो जनमानस है, यानी अमेरिका की जो जनमानस है, वही वहाँ की सैन्य कार्रवाइयों को रोकने में, वहाँ की सैन्य कार्रवाइयों की आलोचना करने में भूमिका निभाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लिख लेना अगला पॉइंट। ठीक है, आ, अगला पॉइंट आप लिखेंगे कि अमेरिकी समाज जो है, ठीक है, जो अमेरिकी समाज जो है, यहाँ पर लिख लेना, विदेशी सैन्य अभियानों पर अंकुश लगाने में, रखने में, या यानी अमेरिकी समाज विदेशी सैन्य अभियानों पर अंकुश रखने में बड़ी भूमिका निभाता है। समाज से मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि समाज यहाँ पर बहुत जल्दी अलर्ट हो जाता है, बहुत जल्दी अपने अधिकारों की बात करता है और बहुत जल्दी प्रतिक्रिया भी करता है। तीसरा व्यवधान कहाँ पर आता है? तीसरा व्यवधान आता है नाटो, जो आपका उत्तरी अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जो हुई है 1949 में, ये वाला व्यवधान और आता है। आपको पता होना चाहिए व्यवधान क्यों आता है निकलकर। ये व्यवधान इसलिए निकल कर आता है क्योंकि मान लीजिए अमेरिका अपनी अगर मनमानी करता है तो इस संगठन के जो सदस्य हैं, यानी जो पश्चिमी यूरोप वाले खास करके देश इस संगठन से जो जुड़े हुए देश हैं, तो वो बार बार धमकी देते हैं फिर कि हम अलग हो जाएंगे, अलग होने से ये होगा, नाटो खत्म हो जाएगा, नाटो खत्म होते ही अमेरिका अलग पड़ जाएगा। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं अमेरिका इन सब देशों का प्रयोग किस लिए करता है? अर्थव्यवस्था को बूस्ट करने के लिए करता है। यानी कि यहाँ पर पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था जो है इन्हीं के जरिए बनती है, तो कहीं ना कहीं नाटो देश भी इस पर अंकुश लगाते हैं। यानी कि यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये नाटो जो है, यानी कि आप देखेंगे ये तीसरा संगठन नाटो, ये इस पर अंकुश लगाने का कार्य करता है। तो यहाँ पर आप थर्ड पॉइंट में आप लिखेंगे यहाँ पर तीसरा व्यवधान नाटो अर्थात उत्तरी अटलांटिक ट्रीटी है, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें सब पॉइंट लिख लेना कि लोकतांत्रिक देशों के संगठन को कायम रखने से जुड़ा है, यानी कि अमेरिका का बहुत बड़ा हित यहाँ पे पूरा लिख लेना, ठीक है। और इसी में अगला सब पॉइंट कि नाटो में शामिल अमेरिकी अमेरिका, अमेरिका के साथी देश उसके वर्चस्व पर अंकुश लगा, लगा सकते हैं यहाँ से, ठीक है। वो मैंने समझा दिया है आपको। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये तो अमेरिकी रास्ते में अवरोध आपने देख लिए कि अमेरिका में कितना भी कुछ आगे कर लेंगे अवरोध फिर भी आएंगे। अब अमेरिका के भारत से संबंध कैसे हैं वो भी हम देखेंगे यहाँ पर। स्टार्टिंग में अगर देखा जाए तो स्टार्टिंग में हमारे संबंध बेटर नहीं रहे हैं, खास करके शीत युद्ध के दौरान। यानी शीत युद्ध, शीत युद्ध के दौरान हम देखेंगे हमारा अंतर्राष्ट्रीय माहौल यहाँ पर मित्रविहीन रहा है, यानी हमारी उससे मित्रता नहीं हो पाई है। हमारा जो उस समय जो कहा जाए झुकाव जो रहा है वो सोवियत संघ की तरफ रहा है। लेकिन जब सोवियत संघ का विघटन हो गया है और विघटन के बावजूद हमने यहाँ पर अपने यहाँ अपने रिफॉर्म लेकर आए हैं, तो रिफॉर्म लाने की वजह से हमारी अर्थव्यवस्था का उदारीकरण हुआ है, वैश्विक अर्थव्यवस्था का हिस्सा बन गए हैं हम। तो ऐसे करके हमारी जो नज़दीकी है अब अमेरिका से बढ़ने लगी है। यानी जब हम हमारे यहाँ उदारीकरण की नीति लाई गई है, वैश्वीकरण की नीति लाई गई है, तो हमारे संबंध जो है अमेरिका से कहीं ना कहीं बढ़ गए हैं, मधुर हो गए हैं। दूसरी बात यह है कि प्रौद्योगिकी वगैरह के मामले में, प्रौद्योगिकी के मामले में भी अगर हम देखें तो हमारे जो भारतीय हैं, अनिवासी भारतीय, वो अमेरिका में कार्यरत हैं। तो इस वजह से भी अमेरिका कहीं ना कहीं भारत का जो है एहसानमंद रहता है। जैसे आपको बताया जाए सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री अमेरिका की देख ली जाए तो यहाँ पैंसठ फीसद अमेर जो है सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री का जो निर्यात जो होता है वो अमेरिका को होता है। बोइंग कंपनी जो है विमान बनाने वाली, यहाँ थर्टी फाइव फीसद जो टेक्नीशियन जो हैं वो भारतीय मूल के हैं।
तीन लाख भारतीय सिलिकॉन वैली, आप जानते होंगे पूरा IT hub जिसे कहा जाता है, वहाँ पे तीन लाख भारतीय कार्यरत हैं। इसके अलावा जितनी भी हाईटेक कंपनियाँ हैं उसमें पंद्रह परसेंट कंपनियों की शुरुआत अमेरिका में बसे भारतीयों ने की है, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट हो, जो भी हो, गूगल वगैरह जो भी हो, सब में भारतीय ही तैनात हैं और बड़े बड़े ऊँचे पदों पर तैनात हैं। तो कहीं ना कहीं अमेरिका को भी ये बात आभास रहता है इस बात का कि इंडिया का अहित हम नहीं कर पाएँगे। अगर हम इंडिया का अहित करेंगे और मान लीजिए ये जो भारतीय मौजूद हैं इन्होंने कहीं ना कहीं हमारा विद्रोह स्टार्ट कर दिया, इन्होंने कहीं ना कहीं हमारा विरोध स्टार्ट कर दिया, तो स्थिति एकदम विस्फोटक या भयानक हो जाएगी। क्योंकि आज अमेरिका जो बढ़ता जा रहा है दिनों दिन, वो आप पूरा टेक्नोलॉजी के दम पे बढ़ता जा रहा है। और टेक्नोलॉजी में साथ देने वाले कौन है? भारतीय हैं। यानी भारतीय एकदम पीछे हट जाएं। यानी मान लीजिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, जितने ये भारतीय कार्यरत हैं, अगर ये एक महीने के लिए अमेरिका छोड़कर भारत में आ जाएं तो क्या होगा? अमेरिका धाराशाही हो जाएगा। हकीकत है ये, अमेरिका धाराशाही हो जाएगा। अमेरिका आज जो जो दमखम दिखा नहीं रहा है वो इन्हीं लोगों के दम पर बढ़ रहा है, इन्हीं लोगों के दम पर फल फूल रहा है। अब जो भी मानिए कि भारत से ये लोग गए क्यों, भारत की आंतरिक कलह की वजह से गए, या फिर भारत की राजनीति दूषित हो चुकी थी, इस दूषित राजनीति से जो है इनका ध्यान मोह भंग हो गया था, तो इस वजह से गए। तो कहीं ना कहीं भारत के लिए क्षति है ये, भारत के लिए क्षति है ही है। ये भारत से प्रतिभा अगर पलायन होकर जा रही है तो भारत के लिए अच्छी बात नहीं है, भारत के लिए क्षति है। मान लीजिए यही लोग भारत के लिए कार्य कर रहे होते तो आज भारत कहाँ होता, भारत बहुत आगे होता, समझ सकते हैं आप। तो यहाँ पर ये सबसे इंपॉर्टेंट बात ये निकल कर आ जाती है। तो यहाँ पर आप अगला एक पहला पॉइंट यहाँ पर लिख लेना कि आ, पहला पॉइंट भारत अमेरिकी संबंधों यानी भारतीय भारत अमेरिका भारत अमेरिकी संबंध, ठीक है, यानी भारत का अमेरिका से संबंध, ठीक है, ये लिख लेना यहाँ पर। और इसी में ये पांचों पॉइंट है, ये पॉइंट जो शॉर्ट करके आप ऐड कर देना, चार पॉइंट है, चार के चारों पॉइंट आप इसमें ऐड कर देना सब पॉइंट के रूप में, ताकि आपको इतिहास थोड़ा पता चल जाए कि कितने कितने लोग कार्यरत हैं। तो इस तरह से आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी के मामले में, क्योंकि भारतीय लोग ज़्यादातर यहाँ पर अपनी सर्व कर रहे हैं, सेवा दे रहे हैं, तो इस वजह से भी अमेरिका कहीं ना कहीं भारत का जो है एहसानमंद रहता है। अब अमेरिका को लेकर अपने कुछ विद्वान हैं, अपने राजनीतिक कुछ हमारे राजनीतिक विद्वान हैं, तो उनका मानना अलग अलग है। यानी कुछ हमारे भारत के विद्वान जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में दिलचस्पी रखते हैं तो वो अमेरिका की बढ़ती हुई ताकत से भयभीत हैं। उनका मानना ये है कि भाई अमेरिका लगातार अपनी शक्ति बढ़ाता जा रहा है, तो अपनी लगातार शक्ति बढ़ाने से ये भारत के हित के लिए अच्छा नहीं है। यानी भारत को लगभग जो है भारत को यहाँ पर अलर्ट रहना होगा इससे, यानी भारत को यहाँ पर क्या होना होगा, अलर्ट रहना होगा, यहाँ पर अब बचकर चलना पड़ेगा और भारत को भी यहाँ पर अपनी शक्ति बढ़ानी पड़ेगी। यानी एक और अमेरिका अपनी शक्ति बढ़ाता चला जा रहा है, तो ऐसा नहीं है अमेरिका के अधीन ही रहे हम, हमें भी अपनी शक्ति बढ़ाने पर प्रयास करना चाहिए। दूसरे विद्वान कुछ ऐसे हैं, दूसरे विद्वान ये कहते हैं कि भाई हमारे जब इतने भारतीय वहाँ कार्यरत कार्य कर रहे हैं तो क्यों ना हम इस वर्चस्व का फायदा उठाएं, यानी हम भी यहाँ पे थोड़ा आर्थिक लाभ कमाएं। दूसरे दूसरा खेमा ये बात, यानी हम यहाँ पर ऐतिहासिक अवसर वाली बात हम यहाँ निकल कर आती है कि हम यहाँ अवसरों को ध्यान रखकर अपनी राजनीति बनाएं, इस तरह की बात कही जाती है।
तो यहाँ पर वही कहा गया है, इन विद्वानों की राय यह अमेरिका के विरोध की रणनीति व्यर्थ साबित होगी और अमेरिका के विरोध करने का कोई फायदा ही नहीं है। यानी कि हम यहाँ पर इसी खेमे को अपने जो है अमेरिका से मिलजुल कर रहें और आगे बढ़ते चले जाएं। तीसरा खेमा ये कहता है कि भाई हम जो विकासशील देशों का संगठन है, भारत अपने आसपास मौजूद छोटे छोटे विकासशील देश हैं, इनका गठबंधन बनाए और इनका गठबंधन बना के अमेरिकी वर्चस्व को चुनौती दे। लेकिन ये सब पॉसिबल नहीं है, यानी कि ये सब पॉसिबल नहीं है, ये बात आप जानते हैं। बहरहाल इससे निपटा कैसे जाए, निपटा निपटने के लिए कुछ बातें और बताई गई हैं, उन बातों का जिक्र यहाँ पर अध्याय छः में किया गया है, इसी चैप्टर इसी किताब के अध्याय छः में किया गया है, इसमें नहीं किया गया है। देखिए पहली बात यह है कि पहली बात आप समझ लीजिए, जो तमाम तरह के अंतर्राष्ट्रीय संगठन बने हैं, अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन हुए हैं, अंतर्राष्ट्रीय समझौते हुए हैं, तो ये समझौते किसी देश की शक्ति को कम नहीं कर सकते हैं। पहली बात आप जान लीजिए कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सैन्य शक्ति पर लगाम कैसे कसी जाए, इस बात को लेकर तमाम समझौते हुए, संगठन हुए, लेकिन इतने कारगर नहीं हो पाए। यानी कि ये कुछ कायदे कानून जरूर हैं, युद्ध पर अंकुश लगा रखते हैं, लेकिन ये कायदे कानून युद्ध को रोक नहीं सकते। यानी युद्ध होगा तो होगा, ये बात स्पष्ट है यहाँ पर। तो ये इसके बारे में आप आगे यहाँ पर देखेंगे। यानी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को अगर हम उठा के देखें तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति वास्तव में सरकार विहीन राजनीति है। सरकार विहीन क्यों है? यहाँ पर जो हमारा आदान प्रदान है, विचारों का आदान प्रदान है, वो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पर चल रहा है। समझ रहे हैं आप? यानी मान लीजिए एक पल अमेरिका के माइंड में आ जाए कि नहीं बाहर में जाए हमारे रिलेशनशिप, हम हम तो युद्ध करेंगे, तो आप क्या अमेरिका को रोक लोगे? यहाँ पर कोई संविधान नहीं है, यहाँ पर कोई संविधान नहीं है, यहाँ पर कोई सरकार नहीं है, यहाँ पर जनता इलेक्ट नहीं कर रही सरकार को, आप समझ लीजिए। यानी जनता केवल केवल अपने देश के भीतर की सरकारों को इलेक्ट कर रही है, अपने देश के भीतर की सरकारों को बना गिरा रही है। यहाँ पर कोई सरकार नहीं बन, बन और गिर नहीं रही है। यहाँ पर देशों देशों के विवेक पर निर्भर कर रहा है। मेन चीज क्या है, यहाँ पर देशों के म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और विवेक पर निर्भर कर रहा है कि वो किस तरह का समाज बनाना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर जितने भी ये इस तरह के अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं, गठबंधन हो रहे हैं या फिर संधियां वगैरह हो रही हैं, ये कुछ हद तक रोकने में प्रयास तो करती हैं लेकिन कारगर नहीं है। ये बात आपको अध्याय छः में स्पष्ट रूप से पता भी चल जाएगी, अभी यहाँ पर डिटेल में नहीं बताया गया है। बहरहाल कोई भी देश ऐसा नहीं है आज के समय में ऐसा कोई देश हो जो केवल ये कह दे कि हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों या अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के दम पर हम अपने देश की सुरक्षा उसके हवाले कर दें। ऐसे एग्जाम्पल हम ले सकते हैं। अब आपको पता होगा कि भारत और पाकिस्तान का युद्ध विराम तो कब का हो गया है। ऑफिशियली आप देखें यूएन यूएन काउंसिल ने कब का जो है युद्ध विराम करवा दिया है कि भाई कोई युद्ध कोई युद्ध नहीं लड़ा जाएगा, कोई संघर्ष नहीं होगा। लेकिन आप देखते हैं पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आता है। डेली फायरिंग होती है, डेली हमारे जवान शहीद होते हैं, डेली वहां से जो है मोर्टार के सेल दागे जाते हैं, हमारे भारतीय नागरिकों को चोट पहुंचती है, हानि पहुंचती है, तमाम नागरिक मारे जाते हैं। यानी अमेर पाकिस्तान अपनी जो है आदतों से मजबूर, आदतों से जो बाज नहीं आ रहा है। यानी हमारा हमारा तो देखिए आप जो है यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के तहत हमारा तो यहाँ पर हो गया है कि हमारे यहाँ कोई अब जो है युद्ध नहीं होगा, या युद्ध विराम है, लेकिन यहाँ सीज फायर, आपने सुना होगा सीज फायर, ठीक है, तो सीज फायर का पाकिस्तान बार बार उल्लंघन करता है। तो कहने का मतलब क्या है कि ये जो कानून वगैरह बने हैं कुछ हद तक रोकने में तो कारगर हैं, लेकिन ये युद्ध वगैरह होगा तो युद्ध को रोक नहीं सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा कारगिल का युद्ध हुआ, सीज फायर के बावजूद भी कारगिल का युद्ध हुआ, तो आप देखते हैं तो कहीं ना कहीं पॉसिबल नहीं है। दूसरी बात यह है कि लगातार जो कही जा रही है कि भारत, चीन और रूस मिलकर अमेरिका के वर्चस्व को चुनौती दे सकते हैं, तो दूसरी बात यह है कि भारत, चीन और रूस कभी भी एक प्लेटफॉर्म पे आ नहीं सकते हैं। इन सब के आपसी मतभेद बहुत ज़्यादा हैं। आप समझ रहे होंगे आपसी मतभेद क्या है, यानी रूस वाले अपना सोचते हैं, चाइना वाले अपना सोचते हैं, भारत वाले अपना सोचते हैं, तो तीनों दो देश मिलकर एक हो नहीं सकते हैं, पॉसिबल ही नहीं, प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है। तो इनका कोई गठबंधन नहीं हो सकता है, तो अमेरिका को वर्चस्व को चुनौती हम दे नहीं सकते हैं। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट बातें क्या है, इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पर यह कहा गया है कि हम आर्थिक वृद्धि दर को ऊंचा करने का प्रयास करें, प्रौद्योगिकी हस्तांतरण का निवेश करें और कहीं ना कहीं उसके अमेरिका से अलग होकर ना बल्कि अमेरिका के साथ मिलकर काम करें, तभी हम जो है अमेरिका के साथ खड़े हो पाएंगे और अपने आप को भी डेवलप कर पाएंगे। यानी तमाम लोगों ने यह भी कहा है कि बैंड वैगन वाली नीति अपनाएं। बैंड वैगन का मतलब क्या है कि जिस तरफ की हवा हो उस तरफ ही पीठ कर लीजिए, यानी जहां बहे बयार पीठ तैसी की जाए। यानी कि यहाँ पर कहावत है बैंड वैगन वाली कहावत, इसका मतलब क्या है कि जिधर की हवा हो उधर की पीठ कर लीजिए। तो यहाँ पर यही चीज़ें हमारे यहाँ भी लागू होती हैं कि हम भी यही अवसर का लाभ उठाएं, अमेरिका जैसा चल रहा है, अमेरिका में जैसा कुछ हो रहा है, तो उन आर्थिक नीतियों का हम भी लाभ उठाएं, उस व्यापार का हम भी हिस्सा बने। एक रीजन ये भी हो सकता है कि कुछ लोग कहते हैं कि अपने आप को छुपा लें। अब छुपाने से ये तो हो सकता है कुछ दिन के लिए दूर रहें, लेकिन लंबे समय तक छुप नहीं सकते। जैसे चाइना है, साइलेंट रहने की कोशिश करता है, ये कोशिश नहीं करता है, डायरेक्ट आमने सामने आने की कोशिश नहीं करता है, यूरोपीय संघ अलग रहने की कोशिश करता है, लेकिन ये क्रोध की चपेट से अपने आप को बचा नहीं सकते हैं। अपने आप को छोटे देश तो छुप सकते हैं, लेकिन बड़े देश, बड़ी अर्थव्यवस्थाएं छुपना इनके लिए पॉसिबल नहीं है। यहाँ पर यह भी बात यहाँ पर कही गई है, यानी ये कल्पना करना ही बेकार है कि ये ये छोटे छोटे जो देश हैं, ये भारत जैसे देश हैं, रूस जैसे देश हैं, चीन जैसे देश हैं, ये अमेरिका से बिल्कुल जो है फेस फेस ऑफ ना करें, इन टकराव ना करें, अपने छुप कर रहे हैं, ये पॉसिबल नहीं, क्योंकि बड़े देश हैं, लगातार इन्वेंशन आविष्कार होंगे, टकराव होगा, तकनीकी का आदान प्रदान होगा, टकराव होगा। यहाँ पर कुछ लोग मानते हैं कि भाई सभी देश अमेरिका की ताकत के आगे बेबस हैं, तो यहाँ पर वही सब चीज़ें यहाँ पर जाते जाते कही गई हैं। अब देखिए यहाँ पर इसी के साथ आपका चैप्टर अंत हो जाता है। तो बहरहाल यहाँ पर आपने अमेरिका का वर्चस्व कैसे कायम हुआ है, पूरी दुनिया में अमेरिका अपना डंका कैसे बजा रहा है, वो सब बातें आपके माइंड में क्लियर हो गई हैं और आपके प्रॉपर वे में नोट्स भी बन गए हैं। और नोट्स ज़्यादा बड़े नहीं हैं, लेंदी नहीं है, मुश्किल से एक से डेढ़ पेज के नोट्स हैं। तो I hope आपको चैप्टर पसंद आया होगा। देखिए आप सभी लोगों से मैं गुजारिश करूंगा, आप लोग परेशान बिल्कुल ना हो, मेरे माइंड में चीज़ें हैं। देखिए अभी आपके तीन चैप्टर हिस्ट्री वाले बचे हुए हैं, मुझे ये पता है क्लास टेंथ के तीन चैप्टर आपके हिस्ट्री के रह गए हैं, उन्हें मैं जल्दी से पूरा करने का प्रयास करूंगा। कुछ कारणों की वजह से चैप्टर नहीं ला पा रहा हूँ। इसके अलावा स्टैंडर्ड बुक की जो बात चल रही है, स्टैंडर्ड बुक भी मैं लेकर आऊँगा, लेकिन थोड़ा सा आप जो है यहाँ पर तसल्ली रखिए। मैं ये सोच रहा था कि भाई मेंस का कुछ पोर्शन स्टार्ट कर दिया जाए, लेकिन कुछ लोग लगातार ये कह रहे हैं सर रमेश सिंह का बुक उठा लीजिए या फिर आप माजिद हुसैन करवा दीजिए। देखिए माजिद हुसैन मेरा करवाना का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जियोग्राफी हम ऑलरेडी डिटेल में पढ़ा चुके हैं। माजिद हुसैन का हम जो है एमसीक्यू वाला पोर्शन उठा लेंगे, माजिद हुसैन बुक हम कवर नहीं करवाएंगे, ये बात मैं आज भी बता दे रहा हूँ। हाँ, इकोनॉमी की बात जो रही, अर्थशास्त्र की जो बात रही रमेश सिंह वाली, उस पर हमारी टीम विचार कर रही है और बहुत जल्द आपको जो, जो भी डिसीजन रहेगा वो हम बता देंगे। तब तक आप जुड़े रहिए चैनल के साथ, पढ़ते रहिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, जय हिंद।